So hello everyone, my name is Manpreet Singh और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ScoreShala के इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम करने वाले हैं Wave Optics का लास्ट पार्ट, जिसके अंदर हम polarization के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले अभी तक हमने ये देख लिया है कि हाइगन्स प्रिंसिपल क्या है, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट क्या होता है, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है, फिर उसके बाद हमने रिजॉल्विंग पावर ऑफ जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स है वो देखा है, राइट। तो ये बहुत सारी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब जो लास्ट टॉपिक है उसमें हम पढ़ेंगे polarization क्या होता है। अब polarization देखते हैं कि किस तरीके की एक आप कह सकते हो प्रोसेस है या इवेंट है जिसके अंदर हमें ये पता जरूर चल जाता है कि जो लाइट है, यानी कि जो भी हम यहाँ पर लाइट की बात कर रहे हैं एज अ वेव, तो वो वेव लाइट जो होती है वो बेसिकली उसके अंदर बहुत सारे जो होते हैं वाइब्रेशंस होते हैं हर एक डायरेक्शन में। देखिए यहाँ पर हम थोड़ा बहुत वो वाले पॉइंट्स भी रेस करेंगे जो हाइगन्स ने यहाँ पर हमें बताए थे। ऑब्वियसली बात है ये Wave Optics का पार्ट है तो इसमें भी हम लाइट को एज अ वेव मानेंगे, बट उसके अंदर भी हम यहाँ पर ये चीज प्रूव करेंगे जो लाइट होती है वो ट्रांसवर्स इन नेचर होती है और प्लस जो लाइट होती है वो वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है, जिससे हम ये भी कह सकते हैं कि जो लाइट है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है जो मैक्सवेल ने हमें कहा था, तो वो पर्टिकुलर जो थ्योरी है वो यहाँ पर हम अभी प्रूव करेंगे कि वो ट्रू है कि नहीं है। तो वो बेसिकली polarization से ही पता चलता है कि जो लाइट है वो ट्रांसवर्स इन नेचर है। ठीक है, अभी अब देखते हैं इसके बारे में हम बात करते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है। हमें देखना है पहले तो जनरल इंट्रोडक्शन की polarization क्या होता है, उसके बाद हम देखेंगे polarization बाय स्कैटरिंग प्रोसेस, और फिर सेकंड देखेंगे polarization बाय रिफ्लेक्शन, यानी कि रिफ्लेक्शन की वजह से polarization कितना होता है, कैसा होता है और क्या-क्या उसमें चीजें होती है, फॉर्मूलेज होते हैं। ठीक है, अब चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं एनसीईआरटी में सबसे पहले हमें यहाँ पर क्या दिया हुआ है। अब देखिए इस पे चलने से पहले अगर मैं आपको यहाँ बताऊं तो इसके अंदर बेसिकली आपको पहले बैकग्राउंड दिया हुआ है, थोड़ा सा आपको नॉलेज दी गई है कि जो वेव्स होती है वो कितने टाइप की होती है। तो एक बार मैं आपको पहले रिकॉल करवा देता हूँ, फिर हम इस पे चलते हैं। ठीक है, सबसे पहले जैसा कि आपको पता है हमने ये क्लास इलेवेंथ के अंदर पढ़ा था ना, इलेवेंथ क्लास के अंदर हमने वेव्स के बारे में पढ़ा था। तो उसमें आपने देखा होगा कि जो वेव्स होती हैं वो तो वैसे बहुत टाइप्स की होती है on the basis of the motion of particle, है ना। जब हम मोशन ऑफ पार्टिकल की बात करते हैं, है ना, मोशन ऑफ पार्टिकल, तो पार्टिकल के मोशन की बेसिस पे दो तरीके की वेव्स होती हैं। पहली वेव जो होती है जिसको हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल, कौन सी होती है? लॉन्गिट्यूडनल, ठीक है। और जो दूसरी होती है इसके अंदर वो होती है ट्रांसवर्स, ठीक है। अब असल में लॉन्गिट्यूडनल वेव का जो एग्जाम्पल हमने वहां देखा था वो होता है साउंड। तो साउंड एक तरीके की लॉन्गिट्यूडनल वेव है और ट्रांसवर्स वेव जो होती है उसका एक सबसे सिंपल एग्जाम्पल है लाइट, है ना। देखो अब लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होती है, थोड़ा आइडिया आपको दे देता हूँ। मान लेते हैं कि एक वेव है जो इस डायरेक्शन में जा रही है ना, तो होता क्या है वेव, उसका मतलब होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो भी मोशन करते हैं, यानी कि वो एक जगह वाइब्रेट होते हैं, है ना। तो लॉन्गिट्यूडनल वेव में क्या होता है, डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन और द डायरेक्शन ऑफ वेव, ये वेव की डायरेक्शन है और ये हमारे पार्टिकल की डायरेक्शन है। तो जब आप वेव और पार्टिकल की डायरेक्शन एक ही आप कह सकते हो सेम डायरेक्शन होती है दोनों की, वेव के जाने की डायरेक्शन और पार्टिकल के वाइब्रेशन की डायरेक्शन अगर सेम है, या फिर हम ये कह सकते हैं दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री है, उस वेव को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं। वेयर एज ट्रांसवर्स वेव वो वेव्स होती हैं जिसके अंदर आपको इस तरीके का देखने को मिलता है। देखिए जब हम साउंड पढ़ते हैं तो उसके अंदर हमारा रिफ्रैक्शन था, कंप्रेशन था, राइट। बट इसके अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हमारे जो पार्टिकल्स होते हैं उनका वाइब्रेशन की जो डायरेक्शन होती है, मान लेते हैं एक पार्टिकल यहाँ ले रहे हैं तो ये पार्टिकल ऐसे भी जा रहा है, ये पार्टिकल ऐसे भी जा रहा है, तो यहाँ पर वेव की डायरेक्शन ये है बट पार्टिकल का मोशन कैसा है, ऊपर नीचे, यानी कि उसके परपेंडिकुलर। तो इस केस में क्या होता है, वेव की जो पोजीशन होती है, सॉरी जो वेव की जो डायरेक्शन होती है उसके परपेंडिकुलर होता है मोशन ऑफ पार्टिकल। तो जो पार्टिकल होता है उसका मोशन जो होता है यानी कि वाइब्रेशन जो होता है वो वेव के परपेंडिकुलर होता है, तो उस पर्टिकुलर वेव को हम कहते हैं ट्रांसवर्स वेव। तो यहाँ तक अभी हमने ये देख लिया कि जो लाइट है वो ट्रांसवर्स वेव है। अब देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आई थी, प्रॉब्लम तो क्या बेसिकली कुछ लिमिटेशंस थी। जब हमने हाइगन्स लॉ के बारे में पढ़ा था, हाइगन्स प्रिंसिपल क्या कह रहा था कि जो लाइट है वो एक वेव है, बट वहां पर याद करिए मैंने आपको एक चीज बताई थी कि वहां पर एक सबसे बड़ा डाउट आया था कि अगर लाइट एक वेव है, क्योंकि हाइगन्स ने देखिए क्या बोला था, हाइगन्स ने यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ पर रेस किया था। हाइगन्स ने कहा था कि जो लाइट है वो एक मैकेनिकल वेव है, ठीक है, लाइट एक क्या है, मैकेनिकल वेव है। ये किसने कहा था, हाइगन्स ने। बट असल में ये वाला फैक्ट गलत क्यों प्रूफ होता है, बिकॉज अगर लाइट मैकेनिकल वेव है that mean it requires only medium. Mechanical wave sound wave को हम भी कहते हैं। तो अगर लाइट एक मैकेनिकल वेव है इसका मतलब उसको मीडियम चाहिए ही चाहिए ट्रेवल करने के लिए। बट इन रियलिटी हमने देखा कि लाइट तो वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है, है ना, वैक्यूम में भी लाइट ट्रेवल करती है, वहां तो कोई मीडियम नहीं होता, तो उस केस में लाइट कैसे ट्रेवल कर रही है। तो यहाँ पर हाइगन्स ने जो ये पॉइंट रेस किया था कि light is a mechanical wave, तो ये पॉइंट यहाँ पर अभी जो है वो जस्टिफाई नहीं कर रहा था। तो इसीलिए फिर हमने यहाँ पर आगे जाके ये बोला कि जो लाइट है वो असल में मैकेनिकल वेव नहीं है, उसको हम बोलते हैं नॉन मैकेनिकल वेव। तो जो लाइट होती है वो नॉन मैकेनिकल वेव होती है, और नॉन मैकेनिकल वेव का एक और नाम होता है जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। अब याद आ रहा होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो हमने चैप्टर पढ़ा था स्टार्टिंग के अंदर, उसमें हमने देखा था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स क्या होती हैं, जिसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के वेक्टर्स होते हैं। अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर है तो मैग्नेटिक फील्ड का वेक्टर और ये वेव की डायरेक्शन, तीनों एक तीसरे तीनों एक सबके एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, है ना। तो ये चीज हम ऑलरेडी देख चुके थे। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है लाइट हमारी, तो ये मैक्सवेल ने हमें कहा था। तो हाइगन्स की जो थ्योरी थी उसमें ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक था। हाइगन्स के अकॉर्डिंग लाइट को ट्रेवल करने के लिए मीडियम चाहिए, but in reality if you see that light doesn't require any medium to travel, क्योंकि वो वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है। तो इसका मतलब ये है कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। अब लाइट को ये प्रूव करना कि वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, उसी के लिए polarisation होता है। तो अगर मैं आपको बोलूं polarisation का क्या मतलब है, तो इसको आप सिंपल लैंग्वेज में अगर समझेंगे polarization की अगर मैं बात करता हूँ, polarization क्या है अभी मैं आप पढ़ाऊंगा आपको NCERT में भी, ठीक है। polarization की अगर हम बात करें, polarization का बहुत सिंपल मीनिंग अगर आप देखें तो ये होता है क्लीनिंग। क्लीनिंग का मतलब होता है साफ होना। मान लेते हैं कि अगर हमने बोल रहे हैं कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तो आपको पता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में अभी मैं किसी एक वेक्टर की बात कर लेता हूँ, ये समझ लो मेरी लाइट है, तो लाइट मेरी ट्रांसवर्स वेव होती है और नॉन मैकेनिकल वेव होती है, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। अब होता क्या है कि समझ लो किसी पॉइंट पर ये तो वेव की डायरेक्शन है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर है, है ना। अब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर होता है, याद करिए मैंने आपको बताया था ये हमेशा वेव के परपेंडिकुलर होता है। तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो वेक्टर है वो सिर्फ ऐसे ही नहीं होगा, वो ऐसे भी होगा, ऐसे भी होगा, ऐसे भी होगा, यानी कि ये जो डायरेक्शन होती है इसकी, इस लाइट की या फिर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर वाइब्रेशन की, वो हर डायरेक्शन में होती है। तो कोई भी ऐसी डायरेक्शन नहीं होती जहां पर ये वाइब्रेशन नहीं होता, बट वो फैक्ट भी ट्रू रहेगा कि ये जो वेक्टर है ये हमारे वेव की डायरेक्शन के 90 डिग्री पर होते हैं। सो ये तो हमें क्लियर है। तो इस लाइट को जहां पर वाइब्रेशन हर जगह पर होते हैं, डजेंट मैटर, बट हमेशा वो वेव के परपेंडिकुलर ही रहेंगे। बट ये सारे जो वेक्टर्स होते हैं इसी को हम बोलते हैं अनपोलराइज्ड लाइट, है ना। तो इसको हम बोलते हैं अनपोलराइज्ड लाइट, यानी कि अभी इसमें कोई भी क्लीनिंग नहीं हुई है, कोई भी सॉर्टिंग नहीं हुई है, कोई भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में हमने इंटेंसिटी को या फिर वेव को नहीं रखा है। अब क्लीनिंग का मतलब यहाँ पर क्या है, polarization का मतलब क्या है। मान लो इसके सामने मैं कोई ऐसी चीज रख देता हूँ जिसमें सिर्फ एक जगह है, जो सिर्फ ऐसी एक जगह है जिसमें से एक ही चीज पास हो सकती है। आप सोचिए बहुत सारे लोग भाग रहे हैं लाइन में, मतलब ऐसे भीड़ में भाग रहे हैं, और एक ही उसमें स्लॉट है जिसमें से एक ही लाइन में जो बंदे आएंगे वही निकल पाएंगे, बाकी नहीं निकलेंगे। तो आप क्या देखेंगे, इसके अंदर से जब लाइट पास होगी तो ये वाले जो वेक्टर होंगे यही इसमें से निकल पाएंगे जो इसके हैं, बाकी चीजों को ये पीछे ही हटा देगा, ठीक है। तो यहाँ पर एंड में आके हमें सिर्फ ये इस तरीके का वाइब्रेशन देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहाँ पर हमने ये देखा, अब देखो उसको बहुत सिंपल स्टोरी में समझना कि लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इसको प्रूव कैसे किया। अगर लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नहीं होती तो बेसिकली जो वाइब्रेशंस हैं वो हर डायरेक्शन में नहीं होते, तो polarization भी नहीं होती। तो polarization से ये प्रूफ हो गया कि जब लाइट को हमने किसी पोलराइड, इसको पोलराइड बोलते हैं जिसमें से हम इसको पास कराते हैं, अगर लाइट हम अनपोलराइज लाइट को हम किसी पोलराइड में से पास कराते हैं तो हमने देखा उसकी इंटेंसिटी कम हो गई, और इंटेंसिटी कम होने का मतलब यही है कि उसके वाइब्रेशंस कम हुए। तो ये यहाँ से ये प्रूव करता है कि जो लाइट है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको भी मैं आगे जाके वैसे बताने वाला हूँ। तो polarization का मतलब होता है the removal of unwanted vibrations as per your need. जैसे मुझे अगर वाइब्रेशन चाहिए जो सिर्फ हॉरिजॉन्टल में रहे तो उस पोलराइड को मैं ऐसे बनाऊंगा कि वो सिर्फ हॉरिजॉन्टल वेक्टर को ही जो है वाइब्रेशंस को पास करें, बाकियों को वहाँ एब्जॉर्ब कर ले। अगर मैं चाहता हूँ वो इतने एंगल पर रहे तो आप उतने एंगल के हिसाब से पोलराइड बना सकते हो। बट अभी यहाँ पर पॉइंट ये है कि NCERT के अंदर पहले हमें ये समझाया है कि लाइट है क्या, लाइट का नेचर क्या है। तो ठीक है, एक बार आप पहले वो थ्योरी पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको वापस polarization पर लेके चलूंगा, ठीक है।
अब देखिए एनसीईआरटी की एक एक लाइन हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। जैसे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा है consider holding a long string that is held horizontally, the other end is assumed to be fix. यहाँ पर एक एग्जांपल दे रहा है स्ट्रिंग का। मान लेते हैं कि हमने एक स्ट्रिंग ली है, इसको यहाँ से बांध दिया है दीवार से, और फिर मैंने इसमें क्या किया है, इसको मूव करना स्टार्ट किया, तो कुछ इस तरीके के वाइब्रेशंस आपको देखने को मिलेंगे। अब जब हम किसी वायर को, स्ट्रिंग को ऐसे किसी दीवार से बांध के वाइब्रेशंस देखते हैं तो क्वेश्चन ये आता है कि इसमें कौन सी वेव बनती है, क्या ये हमारी बेसिकली ट्रांसवर्स वेव है कि लॉन्गिट्यूडनल वेव है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पार्टिकल का जो वाइब्रेशंस है वो वेव के 90 डिग्री पर है, तो आप देख के बता सकते हो कि ये ट्रांसवर्स वेव है। ठीक है सर, ट्रांसवर्स वेव है। बट यहाँ पर आप एक चीज देखेंगे कि यहाँ पर सारे जो वाइब्रेशंस हैं वो एक ही डायरेक्शन में है। आप देख सकते हैं खुद अभी वाइब्रेशन जो है सिर्फ एक ही डायरेक्शन में है, तो ऑलरेडी ये पोलराइज्ड आपकी क्या है, वेव है। पोलराइज का मतलब क्या होता है, किसी एक स्पेसिफाइड डायरेक्शन में वाइब्रेशन को कर देना। तो ऑलरेडी ये पोलराइज्ड एक वेव है, यानी कि ये टू डी वेव है। बट यहाँ पर इसको हम मैकेनिकल वेव क्यों कहते हैं, बिकॉज यहाँ पर मॉलिक्यूल्स सॉरी पार्टिकल्स जो है वो रस्सी के हैं जो वाइब्रेट कर रहे हैं। ठीक है, अभी देखो आगे देखो क्या कह रहा है, if we move the end of the string up and down in a periodic manner we will generate a wave propagating in the x plus direction. इसको प्लस एक्स की डायरेक्शन में एक वेव है जो आगे की तरफ चल रही है। ठीक है, such a wave could be described as the following equation. और ये हम ऑलरेडी साउंड की, जब हमने साउंड और वेव पढ़ा था क्लास इलेवेंथ में, तो हमने बोला था कि जो इक्वेशन होती है किसी वेव की वो होती है A sine omega t minus k x, है ना, कुछ इस तरीके से हम लिखते हैं जो हमारी इक्वेशन होती है स्ट्रिंग की। तो वही चीज आपको एनसीईआरटी में फिर बता रहा है एक बार। ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके का डायग्राम है, डायग्राम मैं आपको वापस दिखाता हूँ। तो इस तरीके से आपकी इक्वेशन बनती है। अब यहाँ पर y फंक्शन है x का और t का, तो यहाँ पर y क्या है, y हमारे पार्टिकल का मोशन है ऊपर नीचे, x हमारा क्या है, हमारे वेव की डायरेक्शन है। तो पार्टिकल ऐसे मोशन कर रहा है विद टाइम t, x यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर जो हमारा वाइब्रेशन होता है या वेव की जो इक्वेशन होती है वो दो के दो टर्म्स के बीच में बनती है, एक तो पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट और एक टाइम, है ना। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ पर एक्स टी क्या है, हमारा वेव की इक्वेशन है। जहां पर अगर आप देखेंगे के आप सभी को पता है वेव नंबर जिसको हम बोलते हैं, के का फॉर्मूला होता है टू पाई बाय लैम्डा, है ना। ओमेगा आप सभी को पता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी ये आती है, ओमेगा होता है two pi by T, right, ये चीज हम ऑलरेडी जानते हैं। ए हमारा एम्पलीट्यूड होता है, ये सारी चीजें यहाँ पर हमें मेंशन करी हुई है। ठीक है, यहाँ पर लैम्डा वेवलेंथ है जो उस पर्टिकुलर वेव की वेवलेंथ होती है। If we had discussed the propagation of such wave in a previous chapter, तो हम ऑलरेडी ये प्रीवियस चैप्टर क्लास 11 के अंदर कर चक, कर चुके हैं, जो आपको मैं ऑलरेडी बता रहा हूँ। ठीक है, सिंस अब यहाँ पर आप समझिए आगे क्या कह रहा है, since the displacement which is along the y axis, अभी आप देख सकते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है पार्टिकल का वो वाई एक्सिस में है, वो ऊपर नीचे ऐसे हो रहा है। ठीक है, it is at the right angle at the direction of propagation of the wave. Wave मेरी ऐसे चल रही थी प्लस एक्स में, पार्टिकल का वाइब्रेशन ऐसे हो रहा है वाई एक्सिस में, तो यहाँ पर दोनों के बीच में एक एंगल कितना है 90 डिग्री, तो ऑब्वियसली ये ट्रांसवर्स वेव है। So we have known that this is a transverse wave. तो ट्रांसवर्स वेव की जो सिंपल डेफिनेशन है वो यही होता है जिसके अंदर जो पार्टिकल का वाइब्रेशन होता है वो हमारे एक्सिस के आ, मतलब वेव की डायरेक्शन के 90 डिग्री होता है, ठीक है। अभी देखो हम लाइट पे भी आएंगे। Also since the displacement is in y direction it is often referred as a y polarized wave. अब देखिए पोलराइज्ड वेव जो होती है उसका मतलब होता है वाइब्रेशन किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में है। अभी आप देख सकते हैं कि जो हमारा वाइब्रेशन है वो वाई एक्सिस में है, क्योंकि वेव तो ऐसे एक्स में जा रही है। तो ये जो पोलराइज्ड लाइट है इसको हम बोलेंगे वाई पोलराइज्ड लाइट। वाई का मतलब होता है वाई एक्सिस में जो वाइब्रेशंस हैं उसको रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है। Since each point of the strings moves on a straight line, the wave is also referred as a linear polarized wave. अब जैसा कि आपने देखा कि जो स्ट्रिंग है वो एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है, यानी कि उसकी वेव जो है वो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है, तो this wave is also referred as linear, linearly polarized wave. तो ये लीनियरली पोलराइज्ड वेव है, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं linear polarized wave. Further, the string always remain confined to the XY plane and therefore it is also referred as the plane polarized wave. अगर आप देखेंगे यहाँ पर सिर्फ दो ही एक्सिस की बात हो रही है, एक्स और वाई, यानी कि ये हमारा एक्स है और ये मेरा वाई है, तो एक समय में यही प्लेन आपका है एक्स वाई प्लेन, है ना, आपको दिख रहा होगा ये एक्स वाई प्लेन। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो जो हमारा पोलराइज्ड प्लेन है, पोलराइज्ड प्लेन का मतलब होता है जिस प्लेन में ये पोलराइज्ड वेक्टर है, इसको पोलराइज्ड प्लेन कहते हैं। तो ये पोलराइज्ड जो प्लेन होता है इसको हम बोलेंगे प्लेन पोलराइज्ड वेव, क्योंकि जो लाइट है वो पर्टिकुलर एक एक्स वाई प्लेन के अंदर ही चल रही है, थ्री डी नहीं है, ठीक है। In a similar manner we can consider the vibration of the string in the X Z. तो जैसे हमने यहाँ पर एक्स वाई में किया है, हम यहाँ पर एक्स जेड में भी कर सकते हैं। कैसे, मान लेते हैं वेव एक्स में जा रही है, अब ये जो आपको पेन दिख रहा है इसको मैं मान लेता हूँ जेड, तो जेड यहाँ पर ऐसे है, तो ये पार्टिकल ऐसे वाइब्रेट कर रहा है। तो इस केस में अगर आप देखेंगे आपका प्लेन कौन सा है, आपका प्लेन जो है यहाँ पर ये एक्स जेड है, तो एक्स जेड प्लेन के अंदर ही आपका वो पोलराइज्ड वेक्टर रहेगा, तो इसको बोल देंगे जेड पोलराइज्ड जो हमारी लाइट है या फिर वेव है ना, तो जेड पोलराइज्ड वेव बोलेंगे, जिसका डिस्प्लेसमेंट, जिसकी इक्वेशन में बस हम जेड लिख देंगे। वहां पर हमारा डिस्प्लेसमेंट पार्टिकल का वाई के साथ था, तो यहाँ पर जेड के साथ है। तो जस्ट आपको यहाँ समझा रहे हैं कि पोलराइज्ड लाइट के अंदर होता क्या है। तो अभी हमने देखा कि जब हम स्ट्रिंग को वाइब्रेट करते हैं तो जो पार्टिकल्स होते हैं उसका वाइब्रेशन और वेव का वाइब्रेशन दूसरे के 90 डिग्री होता है, और स्ट्रिंग के केस में क्या होता है, एक ही वेक्टर होता है, तो इसको हम पोलराइज्ड वेव कहते हैं। अब अगर वाइब्रेशन वाई एक्सिस में हो रहा है तो वाई पोलराइज्ड वेव, अगर वाइब्रेशन जेड एक्सिस में हो रहा है तो जेड पोलराइज्ड वेव, ठीक है। It should be mention that the linearly polarized wave, इसको हम लीनियर पोलराइज्ड वेव कहते हैं, आर ऑल ट्रांसवर्स वेव। तो हम जानते हैं सब ट्रांसवर्स वेव है, that is the displacement of each point of the string is always at the right angle to the direction of the propagation of wave. तो हमने क्या समझा कि what is the basically meaning of linear, linearly polarized.
wave. तो लीनियरली पोलराइज्ड वेव का क्या मतलब होता है कि इसका मतलब होता है कि जो आपकी लाइट है या जो भी वेव है वो एक ही डायरेक्शन में पोलराइज्ड है। लीनियर का मतलब होता है इन अ लाइन। अब वो या तो वाई एक्सिस में होगी या जेड एक्सिस में होगी या एक्स एक्सिस में होगी, डिपेंडिंग ऑन द वेव। तो इस केस में जो हमारा ये लीनियर पोलराइज्ड वेव जो होती है उसकी डायरेक्शन वेव के साथ हमेशा 90 डिग्री होती है। Finally if the plane of the vibration of the string is change. अब देखिए अगर अभी आप इस स्ट्रिंग वाले केस में देखें, इस वायर वाले केस में देखें, तो जिसमें आपका वाइब्रेशन हो रहा है उसका जो प्लेन है, प्लेन का मतलब आप समझिए इस तरीके का, समझ लो ये मेरा हाथ है, ये एक प्लेन है, है ना, इस प्लेन को भी मैंने ऐसे रखा हुआ है, तो ये जो वाइब्रेशन है ये इसी प्लेन में है। तो ये कह रहा है कि अगर इस प्लेन ऑफ वाइब्रेशन को मैं चेंज कर देता हूँ at a very short interval of a time then we had is known as unpolarised wave. अब बात आती है कि सर अनपोलराइज्ड वेव कैसे बनती है। अभी आप देख सकते हैं कि जो वाइब्रेशन है वो सिर्फ ऐसे आ रही है, ठीक है। अब थोड़ा सा इसको चेंज कर दिया तो अब ये प्लेन कुछ इस तरीके का हो गया, है ना, तो वाइब्रेशंस ऐसी हो गई। फिर और चेंज कर दिया तो समझ लो ऐसे कर दिया तो इस केस में वाइब्रेशंस ऐसी हो गई। तो जब हम सबको मिला देंगे तो ये अनपोलराइज लाइट बन जाएगी। तो पहले तो स्ट्रिंग के केस में वाइब्रेशन सिर्फ एक ही लीनियर पोलराइज जो था वही था, यानी कि एक ही डायरेक्शन में वाइब्रेशन हो रहे थे। बट अब ये कह रहा है कि अगर बहुत सारे वाइब्रेशंस के प्लेन बन जाए, है ना, बहुत सारे वाइब्रेशन के प्लेन बन जाए तो उसको हम बोलते हैं अनपोलराइज लाइट या अनपोलराइज्ड वेव। अभी लाइट की बात ही नहीं कर रहे हैं। तो अगर मैं आपको बोलता हूँ अनपोलराइज्ड वेव क्या होती है, तो अनपोलराइज्ड का मतलब होता है जिसके अंदर एक पॉइंट पर पार्टिकल का वाइब्रेशन हर डायरेक्शन के अंदर होता है, जो अभी मैंने आपको पहले भी समझाया था, ठीक है। तो ये लाइन समझ में आ गई है। Thus for an unpolarized wave the displacement will be randomly changing with time through it will always be perpendicular to the direction of propagation. Doesn't matter, मान लेते हैं कि ये वेव में इस तरीके से वाइब्रेशन हो रहा है और ये इसका ये प्लेन है जिसमें ये वाइब्रेशंस हो रहे हैं। अब ये प्लेन जो है इसमें जो वाइब्रेशंस हैं ये वेव के हमेशा, हर वाइब्रेशन वेव के हमेशा 90 डिग्री पे ही रहेगा। अब इसको आप ऐसे समझो ये पेन है, ठीक है, यहाँ पेन में एक वाइब्रेशन ऐसे हो रहा है, इस वाइब्रेशन का इस प्लेन से एंगल कितना है 90 डिग्री, ऐसे हो रहा है तो भी 90 डिग्री, ऐसे हो रहा है तो भी 90 डिग्री, ऐसे हो रहा है तो भी 90 डिग्री, यानी कि जो वाइब्रेशन है वो उसका डायरेक्शन हमेशा वेव की डायरेक्शन के हमेशा 90 डिग्री होगा, दैट इज ट्रू। बट इस लाइट को हम अनपोलराइज लाइट कहेंगे और जिसमें रैंडमली मोशन होता है पार्टिकल का किसी भी डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर हम इसको अनपोलराइज लाइट कहते हैं, बट अनपोलराइज लाइट के अंदर भी सारे के सारे जो डिस्प्लेसमेंट्स होते हैं वो हमेशा जो हमारी वेव होती है उसके परपेंडिकुलर ही होते हैं। Light waves are transverse in nature. अब लाइट की बात होनी स्टार्ट हो गई यहाँ पर कि लाइट वेव क्या है। तो जैसा कि मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, लाइट वेव जो होती है वो ट्रांसवर्स वेव होती है नेचर के अंदर। That is the electric field associate with its propagating light wave is always at a right angle to the direction of the propagation of wave.
अब यहाँ पर आपको एक चीज समझनी है कि लाइट को अभी हम मान क्या रहे हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में आप सभी को पता है इलेक्ट्रिक फील्ड के वेक्टर होते हैं और मैग्नेटिक फील्ड के वेक्टर होते हैं। अभी मैं सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड के वेक्टर की बात अगर करूं तो मान लेते हैं कि ये जो वेव है ये ऐसे चल रही है, ठीक है। तो ये इस तरीके से डायग्राम हम बनाते थे, अगर आपको थोड़ा सा याद हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर, तो इस तरीके से हमारे ये वाइब्रेशंस होते थे। तो यहाँ पर दोनों तरीके के होते थे, इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के वेक्टर। अब बात आपको यहाँ समझनी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है वेक्टर की, वो वेव के हमेशा कैसी होती है, 90 डिग्री होती है। इवन मैग्नेटिक फील्ड की भी 90 डिग्री होती है, ये तो हम ऑलरेडी जानते थे। ये तीनों हमेशा एक दूसरे के पर, तीसरे के परपेंडिकुलर होते थे, ठीक है। नाउ अब यहाँ पर आपको ये समझना है, अब जैसे एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्ट ही आगे चल जाएगा, पोलराइड्स आ जाएंगे, सब आ जाएगा, बट हमें यहाँ पर अब ये लाइट वाले कॉन्सेप्ट को समझना है। तो चलिए इसको अब हम अच्छे से डायग्राम से समझते हैं, ठीक है। फिर मैं आपको कुछ डायग्राम बताऊंगा जो एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास एक लाइट वेव है और लाइट को जैसे मैंने बोला है वो कैसी होती है, अनपोलराइज्ड लाइट होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के वेक्टर हर डायरेक्शन में होते हैं। तो पहले एक डायरेक्शन ये ले ली, एक डायरेक्शन हमने ये ले ली, हर डायरेक्शन में होते हैं, कोई डायरेक्शन मिस यहाँ पर नहीं करती है, ठीक है। एक इस डायरेक्शन में हो गया, एक अंदर की तरफ हो गया, तो अंदर वाले को हम डॉट बनाते हैं ना। ऐसे आप बहुत सारे वाइब्रेशंस यहाँ पर बना सकते हैं, डजेंट मैटर, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि मैंने बहुत सारे वाइब्रेशंस बना दिए, तो ये कुछ इस तरीके के हर डायरेक्शन में वाइब्रेशंस होते हैं। तो ये यहाँ पर अभी अनपोलराइज लाइट है, इसको हम बोलते हैं अनपोलराइज लाइट। अब इसको पोलराइज करने के लिए यानी कि वेक्टर्स को हटाने के लिए हम यहाँ पर यूज करते हैं पोलराइड का। किसका यूज करते हैं, पोलराइड। अब ये पोलराइड कैसा है ये उस पर डिपेंड करता है कि आपको लाइट किस तरीके से पोलराइज करनी है। मान लेते हैं इसके अंदर जो ये polarization की जो स्लिट है वो कुछ इस तरीके से है, तो ऑब्वियसली बात है कि यहाँ पर ये जो एक्सिस है जो इसको यहाँ पर पोलराइज कर रही है इसको पोलराइजर एक्सिस कहते हैं, ठीक है। अब ये जो एक्सिस है यही पोलराइजर की एक्सिस है, इसको हम बोलते हैं पोलराइड, ठीक है। पोलराइड जो होता है वो एक तरीके का आप कह सकते हो मटेरियल होता है जो बेसिकली टारपलिन का बनता है या फिर नाइक्रोम का जो बनता है, है ना। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि जब ये अनपोलराइज लाइट, यहाँ पर हमारी ये कौन सी लाइट है, अनपोलराइज्ड, तो अनपोलराइज लाइट जब पास होती है किसी पोलराइड के अंदर से, अब आप देखेंगे कि ये इतना सा गैप है जिसमें से ये वेव्स निकलेंगी, तो कौन सी वेव इसमें से पास होगी। अब देखिए ये थ्री डी चीज है तो उसको ढंग से समझना। ये इस तरीके से पोलराइड पड़ा है और ये लाइट ऐसे आ रही है, तो इसमें से जब लाइट निकलेगी तो इसमें यही वाले वाइब्रेशन से निकलेंगे, बाकी वाइब्रेशन यहाँ से निकल नहीं पाएंगे। तो यहाँ पर जो वाइब्रेशन यहाँ से निकलेंगे वो ये वाले सिर्फ निकलेंगे, ठीक है। आपको डॉट लग रहा होगा, डॉट नहीं है यहाँ पर, ये सिर्फ और सिर्फ ये वाले वाइब्रेशन यहाँ पर निकल रहे हैं, ठीक है। तो ये जो लाइट हमें यहाँ पर मिली है इसको बोलते हैं पोलराइज्ड लाइट। क्या बोलते हैं, पोलराइज्ड लाइट, ठीक है।
एक सेकेंड, हाँ ये हमारी हो जाएगी जिसको हम आ, देखो तीन तरीके के पोलराइज होती हैं, एक तो अनपोलराइज्ड, एक पोलराइज्ड, एक होता है पार्शियल पोलराइज्ड। तो ये हमारा जो है, तो ये हमारी पोलराइज्ड वेव है। अब पोलराइज्ड वेव क्यों कह रहे हैं, बिकॉज वाइब्रेशन जो है वो एक ही डायरेक्शन में है, जो भी हमने पढ़ा था लीनियर, है ना, लीनियर पोलराइज तो हो गया ना, लीनियर पोलराइज जो हमारे वाइब्रेशन है वो एक ही डायरेक्शन में अभी वाई एक्सिस के अंदर आपको दिख रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर प्रोसेस को polarization कहते हैं और इस पर्टिकुलर चीज को जो ये polarization करवाता है उसको हम पोलराइड कहते हैं। अब इस पोलराइड में क्या होता है, इस पोलराइड में आप बेसिकली इस तरीके का गैप नहीं होता। बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से हम मटेरियल को यूज करते हैं जो कि दूसरे वाइब्रेशंस को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब, और जिस जहां पर वो पार्टिकल्स नहीं होते वहां से वो लाइट निकल जाती है। यानी कि आप समझ सकते हो जब ये सारे वाइब्रेशंस इसके दूसरे पार्ट से टकराएंगे तो उसको ये एब्जॉर्ब कर लेगा और एब्जॉर्ब करने के बाद जो वाइब्रेशंस हैं अननेसेसरी वो बाहर ही रह जाएंगे, यानी कि उधर ही रह जाएंगे और आगे सिर्फ वही लिखेगा जो एब्जॉर्ब नहीं होगा, जहां पर हमने उस चीज मटेरियल को यूज नहीं किया है। तो इस तरीके से polarization होता है। तो अनपोलराइज लाइट, फिर पोलराइड, पोलराइड से पास होने के बाद वो बन जाती है polarization. अच्छा, अब इसमें एक और चीज है जो आपको समझनी है, वो होती है इसकी इंटेंसिटी से रिलेटेड। अब होता क्या है कि मान लिया जाए, अच्छा कोई कहता है सर हमने प्लेन को ऐसे ना रख के ऐसे रख दिया, अगर मैं इसको एंगल पे रखूंगा तो एंगल वाला वेक्टर बाहर निकलेगा, अगर मैं इसको ऐसे रख दूंगा है ना तो हमारा ये वाला वेक्टर ही निकलेगा। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। तो जैसे जैसे आप पोलराइड को घुमाएंगे वैसे वैसे आपका वेक्टर बाहर आता जाएगा। जैसे एग्जाम्पल आपको मैं एक और दे देता हूँ, if you want to see. तो मान लेते हैं अब ये अनपोलराइज लाइट है, ठीक है। कोई कहता है नहीं सर हमें तो एंगल पे अगर आ रहा है तो क्या करेंगे, तो मान लेते हैं अगर एंगल पे ले लेते हैं हम इस तरीके से हमारा पोलराइड लगा हुआ है, तो इस केस में हमारा जो वेक्टर निकलेगा वो भी ऐसा निकलेगा, पर निकलेगा वो कैसा, लीनियर पोलराइज्ड ही निकलेगा, डजेंट मैटर। तो डजेंट मैटर कि आपने पोलराइड को कैसे रखा है, तो आप जैसे भी उसको रखेंगे वो सिर्फ उसी डायरेक्शन पे, एक्सिस की डायरेक्शन में जो वाइब्रेशंस होगा उसी को वहां से वो पास करेगा। अब इसमें एक और कॉन्सेप्ट होता है, मान लेते हैं कि पहले इसकी जो वाइब्रेशन थी वो ले लेते हैं लेट से आई, है ना। तो आई वाइब्रेशन थी हमारी इस अन सॉरी इंटेंसिटी थी हमारी इस अनपोलराइज लाइट की, जब वो पोलराइज से निकली और पोलराइज्ड हो गई तो उसकी जो इंटेंसिटी होती है आई नॉट वो हो जाती है आई बाय टू। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वापस समझो ये क्या कह रहा है कि जब आप एक अनपोलराइज लाइट को पोलराइज से पास कराते हैं यानी कि polarization करवाते हैं, उस समय जो पोलराइज वेव हमें या पोलराइज लाइट हमें मिलती है उसकी इंटेंसिटी ओरिजिनल अनपोलराइज इंटेंसिटी की हाफ हो जाती है। अब आगे आपको समझना है क्या होगा। अब मैं कहता हूं नहीं मैं एक और पोलराइजर आगे लगा रहा हूं, ठीक है, अब वो उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है। मान लेते हैं कि ये जो पोलराइड हमने यहाँ पर लगाया है इसको हम बोल देते हैं P1।
P1 यानी कि ये पहला पोलराइड है। कोई कहता नहीं सर हमें आगे एक और पोलराइड लगाना है, तो चलिए एक और लगा देते हैं। अब ये वाला जो पोलराइड, देखो ये वाला पोलराइड डजेंट डिपेंड कि आप इसको किस एंगल पे रख रहे हैं। मान लो अगर आपने इसको ऐसे रख दिया थीटा 60 डिग्री 40 डिग्री, तो आपकी इंटेंसिटी उतनी ही रहने वाली है, इंटेंसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर आप इसको ऐसे करेंगे 60 डिग्री पर तो भी इंटेंसिटी हाफ रहेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर इंटेंसिटी पहले 100 है तो यहाँ पर 50 ही आएगी। तो अगर आप इसका एंगल चेंज करते हैं, ठीक है, डजेंट चेंज, ठीक है, अगर आप एंगल को चेंज कर लेते हैं तो डजेंट मैटर की इंटेंसिटी में कोई चेंज नहीं आएगा। No intensity will change if we keep on changing the direction of this particular polaroid P1। अब मैं यहाँ पर एक और पोलराइड रख रहा हूँ। अब ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके एंगल पर चीजें डिपेंड करती है। मान लो अभी मैंने जो पोलराइड रखा है वो ऐसे रखा है, इस पोलराइड को मैं बोल देता हूँ P2। तो इसको अगर मैं सेम डायरेक्शन में रखूंगा जो मेरे P1 की डायरेक्शन थी, ये P1 के और ये P2 और दोनों में जो स्लिट है वो परपेंडिकुलर है, यानी कि दोनों की एक्सिस अगर सेम है, सेम ओरिएंटेशन में है, तो जैसे इंटेंसिटी की लाइट आई थी उसी इंटेंसिटी की निकल जाएगी। यस और नो? बिल्कुल सर। तो यहाँ पर जिस इंटेंसिटी की लाइट आई थी उसी इंटेंसिटी की लाइट निकल जाएगी, यानी कि अभी भी ये हमारा आई नॉट ही रहेगा जो कि आई बाई टू था। यानी कि इस केस में तो होता है एंगल पर डिपेंडेंट, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अभी अगर हम इस पर्टिकुलर केस की बात करें कि ऑलरेडी एक पोलराइज लाइट थी, तो ये भी हमारी पोलराइज लाइट ही है, ठीक है। बट फर्क यहाँ पर क्या है कि अब हमने दूसरा पोलराइड यूज किया है जो उसी की एक्सिस की डायरेक्शन में था जो P1 की थी, है ना। अब सुनो, अब आगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि सर अगर मैं इस पोलराइड को अभी हमने ऐसे रखा था, अगर मैं ऐसे रख दूं, है ना, तो अभी मैं सिर्फ ये वाले सेक्शन की बात कर रहा हूँ बिकॉज इस वाले सेक्शन का अभी कुछ इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। अब मैं क्या कह रहा हूँ कि नहीं सर मैंने पोलराइड को रख दिया ऐसे, है ना। अब अगर मैं ऐसे रख दूंगा तो आप मुझे बताओ क्या इसमें से ये वाइब्रेशंस पास आउट होंगी? यानी कि अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो ये जो वाइब्रेशंस आपको दिख रही हैं तो क्या ये इसमें से पास होंगी? अच्छा, पिछला हमारा कैसा था पोलराइड, वो ऐसे था, तो इसकी एक्सिस ऐसे थी, इसकी एक्सिस ऐसे है, तो अब यहाँ से क्या निकलेगा? कुछ भी नहीं निकलेगा, तो यहाँ पर इंटेंसिटी हो जाएगी जीरो। तो आपने क्या देखा कि जब हमारे P1 और P2 के बीच में एंगल, यहाँ पर मैं P1 और P2 का मतलब होता है दोनों पोलराइड के एक्सिस के बीच का एंगल, अगर हमारा 90 डिग्री हो गया तब हमारी इंटेंसिटी इसके बाद जीरो हो जाएगी। बट यहाँ पर क्या था, P1 और P2 के बीच में अगर हमारा जो एंगल है वो अगर जीरो डिग्री है यानी कि पैरेलल है तो हमारी इंटेंसिटी सेम रहने वाली है, मैक्सिमम रहने वाली जितनी होती है। तो हमने यहाँ पर यह देखा कि इस पोलराइड की डायरेक्शन से इंटेंसिटी का फर्क आ रहा है, पहले वाले की वजह से कुछ फर्क नहीं आता, पहले वाले से एक बार वो उसको कर देता है, फिर आगे वाला पोलराइड का क्या एंगल है उस पर डिपेंड करता है। अब कोई बोलेगा सर ठीक है आपने तो दो केस बता दिए कि एक तो जीरो डिग्री और एक हमारा 90 डिग्री जो कि मैक्सिमम और मिनिमम है, बट व्हाट इफ अगर ये किसी थीटा एंगल पर हो, तो मान लेते हैं कि ये जो हमारा पहला पोलराइड था, ठीक है, इसको मैं नेक्स्ट पेज पे एक बार बनाता हूँ।
तो ये हम वो वाला केस ले रहे हैं जिसके अंदर अब हमारा जो पोलराइड है सेकंड वाला, अब वो थीटा एंगल पर किसी भी एंगल पर हो सकता है, तो वो सबके लिए प्रूफ हो, ठीक है। तो ये हमारा था पहला पोलराइड। पहले पोलराइड से वैसे कुछ फर्क नहीं पड़ता, जैसा कि मैंने बताया था इंटेंसिटी तो उतनी रहेगी जिससे पास होगी, हाफ ही रहेगी, उसका मतलब इसको अगर आप एंगल बदलोगे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो ये लाइट से हमारी पहली पोलराइड लाइट थी, ठीक है सर, वहाँ समझ में आ गया। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि दूसरा जो पोलराइड लगा है वो मैंने कुछ एंगल पे लगा दिया, किस पे लगा दिया, एंगल पे। अभी एंगल हम किससे नापते हैं, मैंने क्या बोला था, दोनों की एक्सिस से। तो ये मेरा पोलराइड P1 है, ये मेरा पोलराइड P2 है। तो P1 और P2 के बीच का एंगल अगर हमारा क्या है, थीटा। अब आप थीटा समझिए कैसे, इसकी एक्सिस मैंने ऐसे बनाई और इसकी एक्सिस मैंने ऐसे बनाई, तो ये मेरे P1 की एक्सिस है, ये मेरी P2 की एक्सिस है, इन दोनों के बीच में अगर एंगल कितना है, थीटा। तो अब इससे निकलने वाली जो हमारे पास लाइट आएगी, जो हमारे पास पोलराइज लाइट आएगी, वो पोलराइज लाइट की अब इंटेंसिटी हमें बतानी है कितनी होगी। तो ऑब्वियसली बात है अगर हम इसको थीटा झुका देंगे तो इसका सिर्फ थीटा वाला कंपोनेंट ही आएगा। तो यहाँ पर जो हमें इंटेंसिटी मिलेगी, लेट से I dash बोल देते हैं, तो वो कितनी होगी, तो वो होगी I naught cos square theta. तो ये आपको बात समझनी है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसी को मेलस लॉ भी कहते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि जब आप एक पोलराइड से लाइट को पास कराते हैं और अगले पोलराइड को किसी थीटा एंगल पर आप रखते हैं, तो पॉइंट ये होता है कि उस थीटा एंगल की वजह से जो इंटेंसिटी होती है उसमें वेरिएशन हम किस हिसाब से लेके आते हैं, वो इस लेके आते हैं I naught cos square theta. जैसे कि एग्जांपल आपको दोनों दे देता हूँ। जब मैं थीटा को रखूंगा जीरो डिग्री, जीरो डिग्री का मतलब ये पैरेलल हो जाएगा इसके, इस केस में हमारा I dash कितना हो जाएगा, I dash हमारा आई नॉट हो जाएगा, because cos square zero हमारा वन होता है, ठीक है। अगर मैं यहाँ थीटा रखता हूँ नाइन्टी डिग्री, जो मैंने अभी आपको बताया था मिनिमम वाला केस, तो इसमें हमारा आई आ जाएगा जीरो, बिल्कुल सर आ जाएगा। क्यों आ जाएगा, क्योंकि कॉस नाइन्टी हो जाएगा जीरो। बट अगर मैं आपको बोलता हूँ कि थीटा मेरा है लेट से सिक्सटी डिग्री, तो सिक्सटी डिग्री में हमारा I dash कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा I naught cos square theta. Cos sixty कितना होता है, one by two, one by two का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा आई नॉट बाय फोर। समझ में आया? तो इस तरीके से आपकी इंटेंसिटी वन फोर्थ हो जाएगी। तो ये होता है मेलस लॉ, जो अभी मैं आपको आगे जाके NCERT में भी समझाऊंगा। तो ये है मेन कॉन्सेप्ट जो आपको ध्यान में रखना है कि इंटेंसिटी किस तरीके से वेरी करती है। अच्छा, कोई बोलेगा कि सर आपने इसको हमेशा स्ट्रेट क्यों रखा है? अगर मैं इसको समझ लो टेढ़ा कर देता हूँ और फिर इसका एंगल मुझे अगर देखना है तो उसका एंगल हमेशा पहले पोलराइड के एक्सिस के ही रेफरेंस में लिया जाता है। मतलब ये जो एंगल थीटा होता है doesn't take from this particular line, ये बेसिकली दोनों पोलराइड्स की एक्सिस के बीच का एंगल है। तो अगर आप अभी इसको ऐसे प्लेन स्ट्रेट ले रहे हैं डजेंट मैटर, अगर आप इसको एंगल पे लेंगे तो आपको इस एक्सिस के साथ दूसरे का एंगल देखना होगा।
आपको इस पर्टिकुलर लाइन से कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको यहाँ पर समझनी है। अब देखिए एनसीईआरटी में यही चीज यहाँ कैसे कह रहा है, this can be easily demonstrate using a simple Polaroid. उसने एक पोलराइड यूज किया। You must have seen a thin plastic like sheets. तो पोलराइड बेसिकली एक शीट्स होता है, जैसे जब हम चश्मे पहनते हैं ना, जब हम सन ग्लासेस पहनते हैं तो सन ग्लासेस पे एक, अ, फिल्म लगी होती है, एक शीट लगी होती है, जो कि बेसिकली हम सन को आसानी से देख पाते हैं, या सन की जो बहुत हार्श इंटेंसिटी है उसको हम सहन कैसे कर लेते हैं, बिकॉज सन से आने वाली जो वाइब्रेशंस हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड हर डायरेक्शन में है, तो उस सारी इंटेंसिटी को हटा के वो पोलराइज कर देता है, एक डायरेक्शन में कर देता है, जिसकी वजह से उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहा है कि हम इस प्लास्टिक शीट का यूज करते हैं which are called as Polaroids, ठीक है। A Polaroid consist of long chain. अब पोलराइड कैसे बनते हैं, इसके अंदर लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स होते हैं aligned in a particular direction, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में उनको अलाइन कर दिया जाता है। The electric vector associate with the propagating light wave along the direction of the aligned molecule get absorbed. तो मान लो अगर मैं ये पोलराइड लेके आता हूँ, ठीक है, तो मैंने क्या किया, इस डायरेक्शन में ये अलाइन कर दिए, है ना, और इस डायरेक्शन में भी अलाइन कर दिए। ये जो मैंने डार्क किया है बेसिकली ये हमारे क्या हैं, लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल्स हैं जो एक डायरेक्शन में हमने अलाइन कर दिए हैं। तो जब इस पे लाइट वेव आएगी तो ये वाली जहाँ पर ये टकराएंगी वहाँ पर ये एब्जॉर्ब हो जाएंगी, और जहाँ पर आपने जगह छोड़ी है वहाँ से वो वाइब्रेशंस निकल जाएंगी, ठीक है। तो वही चीज़ हमें देखिए आगे जाके भी समझा रहा है। Thus, if an unpolarized light wave is incident on such a polaroid, then the light wave will get linearly polarized with the electric vector oscillating along a direction perpendicular to the aligned molecule. This direction is known as pass axis of polaroid. Pass axis का मतलब क्या है, वो axis जहां से हमारी polarized light निकलेंगी। मान लो इस पर्टिकुलर स्लॉट से निकल रही है, तो ये जो एक्सिस है हमारी, इसको बोलते हैं पास, ठीक है, axis. So pass axis of Polaroid, जो भी मैंने आपको लॉ बताया था कि जिसमें जो हमारा एंगल थीटा हम लेते हैं वो पास एक्सिस के बीच में ही लेते हैं, ठीक है। अब ये कह रहा है thus if the light from a ordinary source like a sodium lamp, अब ये कह रहा है कि एक सोडियम लैंप लिया, उससे एक लाइट निकली, तो ऑब्वियसली लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, through a polaroid sheet P one, तो हमने उसको एक पोलराइड शीट पी वन से पास किया, it is observe that its intensity reduce by the half. देखिए हो गया ना। तो जब आप इनिशियली किसी अनपोलराइज लाइट को आप किसी पोलराइड में से पास कराते हैं तो जो इंटेंसिटी आपको मिलती है वो जस्ट इस इंटेंसिटी की हाफ हो जाती है, यानी कि जो भी इंटेंसिटी पोलराइज लाइट की होती है वो हाफ हो जाती है जब हम उसको पहली बार पोलराइड से पास करवाते हैं, at any angle, doesn't matter, ठीक है। Transmitted and transmitted intensity remains constant, और जितनी भी इंटेंसिटी है ये कांस्टेंट होती है। आप भले इस पोलराइड का एंगल कुछ भी कर लीजिए, डजेंट मैटर, जो इंटेंसिटी पहली बार पोलराइज से बाहर आई लाइट की होगी वो हमेशा ओरिजिनल इंटेंसिटी की हाफ होगी और कांस्टेंट होगी, ठीक है। बात समझ में आ गया? Okay. Now let an identical piece of Polaroid P two is placed before P one.
अब ये कह रहा है कि हमने क्या किया है कि आइडेंटिकल पीस लिया पोलराइड का, is placed before P1 as expected, the light from the lamp is reduced its intensity on passing through P2 alone, but now rotating P1 has a dramatic effect on the light coming from P2. ये क्या कह रहा है कि मान लो ये हमारी अनपोलराइज्ड लाइट है, ठीक है। अब ये अनपोलराइज्ड लाइट के आगे पहले तो हमने रखा हुआ था क्या, P1। अब P1 रखा हुआ था तो ठीक है, अब ये कह रहा है नहीं इसके आगे हमने एक और रख दिया जो कि हमारा क्या है, P2 है। तो लाइट पहले P2 से पास होगी, तो जब P2 से पास होगी लाइट तो इसकी इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, आई आई नॉट बाई मतलब आई बाई टू, अगर यहाँ आई है तो ये आई बाई टू हो जाएगा। अब इससे जो इंटेंसिटी हमें आगे मिलेगी वो डिपेंड करेगी कि पोलराइड P1 की क्या डायरेक्शन है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, P1 is nearly basically sorry यहाँ पर आते हैं, as expected the light from the lamp is reduce in intensity on passing through P2। जैसा कि हमें पता है कि जैसे ही लाइट P2 से पास होगी तो उसकी इंटेंसिटी हाफ हो जाएगी, but now rotating P1, but अगर हम P1 को अब यहाँ पर रोटेट करेंगे तो उसका इफेक्ट ड्रामेटिक पड़ेगा हमारी लाइट पर जो P2 से आ रही है। वही चीज जो मैंने आपको बताई, पहले पोलराइड के डायरेक्शन रोटेट करने से कुछ फर्क नहीं पड़ता इंटेंसिटी पे, वो आधी ही रहेगी, बट जैसे ही हम P1 को रोटेट करना स्टार्ट करेंगे हमें इंटेंसिटी के अंदर ड्रामेटिक चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब वो कैसे होते हैं थीटा से, वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था, बट मैं फिर एक बार बताऊंगा। If one position in one position the intensity transmitted by P2 followed by P1 is nearly zero. अब ये कह रहा है कि हमें इंटेंसिटी जीरो भी मिल सकती है। अब आप मुझे बताओ इंटेंसिटी जीरो कब मिलेगी? मैंने आपको क्या रूल बताया था, जब इसकी पास एक्सिस और इसकी पास एक्सिस के बीच का एंगल 90 डिग्री होगा, वो तब होगा जब हम इसको ऐसे रख देंगे। यस और नो, बिल्कुल सही है ना। तो उसका मतलब ये है कि नियरली जीरो कब मिलेगी, when turned by 90 degree from the position of P1 transmit nearly the full intensity emerging on from P2। तो जितनी भी इंटेंसिटी P2 से पास हो रही है वो जैसे ही P1 पे जाएगी उससे फिर P1 से पास होकर इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी। रीजन बीइंग आपने एंगल दोनों के बीच में कितना रखा है, 90 डिग्री। तो ये हमें देखने को मिला। तो ये एक डायग्राम आपके सामने है, जैसे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपने जैसे यहाँ तो अभी लिखा नहीं हुआ, तो ये हमारा P2 है, ये हमारा P1 है, ये हमारा P2 है, ये हमारा P1 है। इस वाले केस में आप देख सकते हैं आपने पोलराइड को ऐसे रखा, इस केस में आपने देखा स्ट्रेट रखा है ना। यहाँ पर बेसिकली आपको ये समझा रहा है कि जैसे जैसे आप इस P2 को सेम रखते हुए P1 को रोटेट करेंगे, इंटेंसिटी जो लाइट की आने की होगी वो भी बदलती जाएगी, ठीक है। तो वही चीज आपको ये यहाँ पर समझा रहा है। The above experiment can easily understood by assuming that the light passing through the polaroid P2 gets polarized along the path axis P2. तो जैसा कि हमें पता है कि जो भी लाइट पोलराइज्ड हो रही है P2 से, ध्यान रखना इस एग्जाम्पल में P2 पहले रखा हुआ है, तो P2 से जो लाइट निकलेगी वो हमारी पोलराइज लाइट होगी, that depends on the path axis of P2, ठीक है, हम जानते हैं। If the path axis of P2 makes an angle theta with the path axis of P1, आ गया ना वही पॉइंट। तो दूसरा अगर हमने जो लिया है पास, मतलब दूसरा पोलराइड, तो थोड़े से एंगल पे हम ले लेते हैं, इसकी पास एक्सिस ये है, तो दोनों की पास एक्सिस अगर मैं बना देता हूँ, तो ये हमारे किसकी है, P2 की, और ये हमारे P1 की। तो अगर इन दोनों के बीच में एंगल थीटा है तो इस पर डिपेंड करता है। P2 makes an angle theta with the path axis of P1, then we, then the polarized beam passing through the polaroid P2, the component E cos theta along this axis P2 will, uh, pass through the P2. Thus the rotate the polaroid by P1, the intensity will be S. तो intensity क्या हो जाएगी, I equals to I naught cos square theta, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अब आपको दो चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखनी है कि जब हम अनपोलराइज लाइट लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो इस पोलराइज लाइट को हम कुछ भी कह देते हैं, I dash कह देते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक बार जब हम, हमने उसको पोलराइड से पास किया, तब जो इंटेंसिटी है उसको हम आई नॉट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आई नॉट। तो ध्यान ये रखना है कि ये आई नॉट अनपोलराइज का हाफ होता है, तो ये तो एक फैक्ट हो गया। अब आगे वाला जो पोलराइड आपने रखा है, अगर वो आपने एंगल पे रखा है, है ना, इसको मैं पी वन कह देता हूँ, तो अब ये जो इंटेंसिटी होगी ये इस आई नॉट का कॉस स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई होगा। अब आप चाहो तो उसका फिर आई बाई टू भी कर सकते हो, डजेंट मैटर, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई। अब इसी पर्टिकुलर फॉर्मूले को हम क्या कहते हैं, law of Malus law. The above discussion shows that the intensity coming out of the single polaroid is half the incident intensity, ठीक है, हम जानते हैं। By putting the second polaroid the intensity can be further controlled from 50% to 0 degree. अब सुनना यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मान लो अगर अनपोलराइज लाइट की इंटेंसिटी 100% है, अनपोलराइज लाइट, ठीक है, पहले पोलराइड से निकला P2 से, तो जब यहाँ से निकला तो इसकी इंटेंसिटी हो गई 50%। अब ये 50% से फिर जब नेक्स्ट पोलराइड पे गया जो कि P1 था, तो वहां से इसकी इंटेंसिटी जो होती है वो 50% से 0 के बीच में ही होगी। बात समझ में आ गया? बोलिए वो डिपेंड करता है एंगल कितना है। मतलब ये है कि अगर आप 100% अनपोलराइज की इंटेंसिटी पहले पोलराइड से 50% कर देते हैं तो सेकंड पोलराइड से आप सिर्फ 50 से 0% 0 के बीच में ही कंट्रोल कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि वापस आप उसको 60 बना देंगे, doesn't, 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 doesn't work like this, okay, ऐसे ये बिल्कुल वर्क नहीं करता। 50% से ज़्यादा ये अब कर ही नहीं सकता, अब ये 50 से 0 के बीच में ही कंट्रोल होगा। अब 50 कब होगा वो आप बताइए, 50 तब होगा जब ये हमारा थीटा कितना होगा, 0 डिग्री, और 0 कब हो जाएगा, 0% जब थीटा होगा 90 डिग्री। तो इन दोनों पर्टिकुलर, अ, जो केसेस की वजह से हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जी, अ, 50% से 0 के बीच में हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं।
Polaroids can be used to control the intensity in the sun glasses. जैसा कि मैंने बताया पोलराइड्स का कहाँ यूज होता है, तो ये बेसिकली सन ग्लासेस में काम आता है। विंडो पेन्स, जो हमारे ग्लासेस विंडोज लगी होती हैं घरों में, कई जगह पर इस तरीके की शीट लगाई जाती है ताकि जो सन सनलाइट आ रही है उसकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा हार्श ना हो। तो इंटेंसिटी को कम करने के लिए हम पोलराइड्स का यूज़ करते हैं। Polaroids are also used in photographic cameras and three D movie cameras. और इनको नॉट ओनली यहाँ पर यूज़ करते हैं, इवन हम जो कैमराज हैं, सिनेमैटिक कैमराज हैं या थ्री डी मूवी कैमराज हैं, उस सब के अंदर हम इनका यूज़ भी करते हैं। ओके, अब एक एग्जाम्पल हमें NCERT के अंदर दिया दिया हुआ है जो कि है एग्जाम्पल 10.8। तो ये जो एग्जाम्पल है ये हमें ऑलरेडी जो हमने अभी कॉन्सेप्ट पढ़ा है, यानी कि जो मेलस लॉ पढ़ा है उसी पे एक बेस्ड है। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि discuss the intensity of transmitted light when a polarized sheet is rotated between two crossed polaroids. अब देखिए, आप जैसे यहाँ पर समझ रहे हैं कि यहाँ पर पहले ये समझते हैं कंडीशन क्या है। कंडीशन कह रहा है बेसिकली यहाँ पर दो पोलराइड्स है, तो मान लेते हैं कि एक पोलराइड्स है हमारे पास P1 और एक है हमारे पास पोलराइड P2। अब ये कह रहा है कि ये दोनों पोलराइड एक दूसरे के क्रॉस्ड हैं। अब क्रॉस का मतलब क्या होता है कि दोनों के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है, ठीक है। मान लो अगर ये वाला पोलराइड जो है वो हमारा इस तरीके से है तो ये वाला पोलराइड इस तरीके से है, ठीक है। अब when a polarized sheet is rotated, अब ये कह रहा है discuss the intensity of transmitted light when a polarized sheet is rotated between two cross polaroids, यानी कि इन दोनों पोलराइड्स के बीच में एक तीसरा पोलराइड आ गया जिसको हम कह रहे हैं P3। तो बेसिकली ये कह रहा है कि हम इस P3 को रोटेट कर रहे हैं, इन दोनों को हम सेम रख रहे हैं, तो इसके रोटेट करने से हमें इंटेंसिटी जो है वो इसका फॉर्मूला क्या मिलेगा, क्या एक्सप्रेशन मिलेगा, तो उसके बारे में हमें यहाँ पर बात करनी है। तो चलिए एक बार इसको मैं नेक्स्ट शीट पर ले जाके सॉल्व करते हैं। तो मान लेते हैं कि देखिए सबसे पहले एंगल वाली चीज समझते हैं। तो ये हमारा लेट से पहला पोलराइड है, ये हमारा पोलराइड P1 है, ठीक है, इसको मैं कह देता हूँ P1। तो ये गिव मी अ सेकेंड, तो ये हमारा जो पोलराइड है ये पोलराइड हो गया हमारा P1, ठीक है। तो ये पोलराइड है P1। अब ये कह रहा है कि दूसरा पोलराइड इस क्या कैसा था, क्रॉस था, तो इसको हम बना लेते हैं, let's use a different colour green. तो जो दूसरा पोलराइड है ये हमारा पोलराइड है P2, जो कि इसके साथ कैसा एंगल बना रहा है 90, बिकॉज ये दोनों क्रॉस्ड है। अब ये कह रहा है कि तीसरा पोलराइड आ चुका है जो कि थीटा एंगल या फिर थीटा एंगल बना रहा है किससे, पहले वाले पोलराइड से। तो ये हमारा पोलराइड हो गया P3। अब ये कह रहा है कि ये जो P3 है ये बेसिकली इन दोनों के बीच में रखा हुआ है और ये कुछ एंगल बना रहा है थीटा, तो ये कुछ एंगल बना रहा है थीटा, और हमें पता है कि ये 90 डिग्री है, तो ये एंगल कितना हो गया 90 माइनस थीटा, बिकॉज यहाँ एंगल्स का सारा खेल है। आप थोड़ा कॉन्सेप्ट को समझते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि कुछ इस तरीके से हमें शीट दी गई है, ये हमारा फर्स्ट पोलराइड है P1, ये हमारा आ, दूसरा पोलराइड है P3 और ये हमारा तीसरा पोलराइड है जिसको हम P2 कह रहे हैं, ठीक है। अब ये इंटेंसिटी की बात करते हैं कि जब लाइट इसके पास आएगी, फॉर एग्जांपल ये अनपोलराइज लाइट जो थी वो P1 से पास होती है, तो लेट से इस समय इसकी जो इंटेंसिटी है वो है आई नॉट, है ना। अब आई नॉट इंटेंसिटी यहाँ से पास होती है तो यहाँ पर हम इंटेंसिटी कह देते हैं उसकी आई वन, ठीक है। अब ये आई वन इंटेंसिटी जो है अब ये पास होगी, इसको देखो आई नॉट को हम चाहे तो साइड में भी कर देते हैं बिकॉज इससे हमें अभी मेन यहाँ से समझना है P1 से निकलने के बाद, यहाँ से P1 से निकलने के बाद ये आई नॉट है। अब ये P3 से निकलने के बाद ये हो जाती है लेट से इसको हम कह देते हैं I three. अब ये I three के बाद ये P2 से निकलेगी तो ये बन जाएगी आई टू। तो कुल मिला के इंटेंसिटी हमें यहाँ पर आई टू बतानी है। देखो वापस समझो, अनपोलराइज लाइट आई पोलराइड P1 से पास हुई तो इसकी इंटेंसिटी हमने ले ली आई नॉट, आप चाहो तो आई वन भी ले लो, डजेंट मैटर। फिर आता है दूसरे पोलराइड से निकली तो बन गई क्या वो आई थ्री, और जब तीसरे से निकली तो वो बन गई क्या आई टू। अब यहाँ पर हमें मैलस लॉ लगाना है, तो मैलस लॉ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो पहली जब इससे लाइट निकलेगी तो वो तो आई नॉट है। अच्छा, अब बात यहाँ पर है कि P1 और P3 के बीच का एंगल कितना है थीटा। तो अगर मैं यहाँ पर बोलूंगा व्हाट इज आई थ्री, तो आई थ्री अगर मैं यहाँ पर बोलूँ तो आई थ्री क्या होगा, आई थ्री होगा I naught cos square theta, हो गया, ठीक है। अब आई थ्री वाली जो इंटेंसिटी है वो इस वाले से निकलेगी P2 से, और हमें पता है P3 और P2 के बीच में एंगल कितना है 90 माइनस थीटा। तो यहाँ से अगर हम बोलें I2 कितना हो जाएगा, तो I2 हो जाएगा हमारा I three cos square 90 minus theta. बात समझ में आ गई यहाँ पर आप सभी को? देखो बहुत सिंपल सी चीज है। पहले इंटेंसिटी आई नॉट आई, आई नॉट जो P1 के बाद है वो I three से पास हो रही है, फिर I three से वो आई टू में पास हो रही है। तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज मत होना आई टू आई थ्री को लेके। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बोलें तो आई टू का फॉर्मूला मेन क्या आएगा, आई टू वो इंटेंसिटी है जो एंड में हमें मिलेगी, तो आई थ्री की वैल्यू मैं यहाँ पर पुट कर देता हूँ, तो ये बन जाएगा I naught cos square theta, और साथ में मल्टीप्लाई में क्या है cos square 90 minus theta. अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, हमें यहाँ पर पता है कि ये हो जाएगा I naught cos square theta. अब कॉस स्क्वायर 90 माइनस थीटा होता है साइन स्क्वायर थीटा। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री लगाते हैं और हम इस आई टू की वैल्यू निकालते हैं। अब हम क्या ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पर लगाएंगे, लेट से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय फोर, तो ये हो जाएगा आई नॉट बाय फोर, और एक फोर को हम ऊपर मल्टीप्लाई कर देते हैं, four cos square theta sine square theta. अब देखिए यहाँ पर cos square theta sine square theta थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री हम यूज करते हैं, तो हमें पता है कि जो साइन टू थीटा होता है वो होता है two sine theta cos theta. तो अगर मैं बोलूं what is What is, थोड़ा सा इसको रब कर देते हैं, what is sine two theta whole square. So two theta whole square क्या बन जाएगा, four sine square theta cos square theta. अब आप देख सकते हैं आपको ये चीज़ यहाँ पर मिल रही है, तो इसकी जगह हम क्या रख सकते हैं, साइन टू थीटा का होल स्क्वायर, तो हमारा आ जाएगा आई नॉट बाय फोर और ये बन जाएगा हमारा साइन टू थीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। और ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, आई टू के। तो ये हमारी है जो इंटेंसिटी जो हमें एंड में मिलेगी। अब अगर हम चाहें तो इसमें मैक्सिमम जो है वो वैल्यू निकाल सकते हैं कि इस आई टू की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, या जो इंटेंसिटी हमें एंड में मिल रही है इसकी वैल्यू मैक्सिमम कब होगी। इसकी वैल्यू मैक्सिमम तब होगी जब साइन टू थीटा की वैल्यू वन होगी, और इसका मतलब जब साइन टू थीटा की वैल्यू 90 डिग्री होगी और 90 डिग्री रखेंगे तो 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये 45 हो जाएगा, क्योंकि 2 थीटा 90 डिग्री है तो थीटा हमारा 45 डिग्री हो जाएगा। तो हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी तब मिलेगी जब थीटा हमारा कितना होगा, 45 डिग्री। यानी कि ये जो पोलराइड अपन बीच के अंदर इंसर्ट कर रहे हैं P3, इसका एंगल जो है वो हमारा इससे कंपैरिजन में कितना होना चाहिए, तो ये एंगल हमारा होना चाहिए 45 डिग्री। तो 45 डिग्री अगर हम रोटेट करेंगे किसको, हमारे जो थर्ड नंबर वाले पोलराइड को, तब हमें मैक्सिमम इंटेंसिटी मिलेगी एंड के अंदर। तो इस तरीके से हमने समझ लिया कि जब हम दो क्रॉस पोलराइड्स के बीच में एक तीसरा पोलराइड किसी थीटा एंगल पर रखते हैं तो हमें एंड में मिलने वाली जो इंटेंसिटी है वो स्टार्टिंग के कंपैरिजन में कितनी होगी, तो फॉर्मूला हो जाएगा I naught by four sine square sine two theta का स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कर लिया हमारा जो कि है एग्जाम्पल नंबर 10.8। ओके, अब चलिए आगे चलते हैं और समझते हैं कि जो polarisation होता है वो स्कैटरिंग की वजह से कैसे होता है। जैसा कि हम ऑलरेडी इसके बारे में पढ़ चुके हैं कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट क्या होता है, कि जब भी कोई सनलाइट होती है जब वो अर्थ पे आती है तो जो पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर, डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं, वाटर पार्टिकल हो सकते हैं, तो उनसे जो लाइट होती है वो इंसिडेंट करने के बाद स्कैटर हो जाती है। और जिसके मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए थे, जैसे कि जो स्काई है वो हमें यहाँ पर ब्लू दिखाई देता है, उसका रीजन होता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट। अभी हमें यहाँ पर यह समझना है कि जब एक सनलाइट, अब ऑब्वियसली जब सनलाइट आती है तो वो एक अनपोलराइज लाइट होती है, उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के जो वेक्टर्स होते हैं वो हर डायरेक्शन के अंदर वाइब्रेट कर रहे होते हैं, बट जैसे ही वो किसी पार्टिकल से कोलाइड करता है यानी कि उस पर इंसिडेंट करता है तो स्कैटरिंग की वजह से लाइट अपने आप पोलराइज्ड हो जाती है। तो उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। अब देखिए इसको पहले एक बार मैं आपको समझाता हूँ, फिर हम यहाँ पर इसके बारे में समझेंगे, ठीक है। देखो होता क्या है, मान लेते हैं कि ये हमारा सन है, ठीक है। अब इस सन से हमें पोलराइज्ड जो लाइट नहीं मिलती, हमें इससे क्या मिलती है, अनपोलराइज्ड लाइट। तो मान लेते हैं इससे हमें अनपोलराइज्ड लाइट मिली और इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर दोनों है। मान लेते हैं कुछ इस तरीके से आपको ये अनपोलराइज लाइट आपको दिख रही है। आप बोलेंगे सर अनपोलराइज कैसे है, तो वाइब्रेशंस इन द प्लेन भी हैं और उस प्लेन के पैरेलल भी है, ठीक है। मतलब आप समझे इस तरीके से भी वाइब्रेशन हो रहा है और इस तरीके से भी वाइब्रेशन हो रहा है। और मान लेते हैं यहाँ कोई एक पार्टिकल है, इस पार्टिकल से ये कोलाइड कर रहा है। आफ्टर द कोलिजन, जैसे ही वो इसे इंसिडेंट किया तो जस्ट इसके 90 डिग्री पर हमने रखा है ऑब्जर्वर, जो कि बेसिकली एनालाइजर जिसको हम बोलते हैं, जो पर्टिकुलर इसके हम देखेगा। अब होगा क्या, जैसे ही ये जो अनपोलराइज लाइट के जो वाइब्रेशंस हैं वो इस पार्टिकल से कोलाइड करेंगे, इंसिडेंट करेंगे, तो ये पार्टिकल भी क्या करेगा, वाइब्रेट करेगा। So this particle start vibrating. तो ये जो पार्टिकल होगा ये क्या करना स्टार्ट कर देगा, वाइब्रेट। और जब ये वाइब्रेट स्टार्ट करना, करने पड़ेगा तो इसके जो वाइब्रेशंस हैं वो दोनों डायरेक्शन में हमें देखने को मिलेंगे। यानी कि एक तो वो वाइब्रेशन ये है कि वो इस डायरेक्शन में जाएंगे और इस डायरेक्शन में जो वाइब्रेशन जाएंगे वो कुछ इस तरीके से जाएंगे, जिसको हम बोलेंगे प्लेन के पैरेलल। प्लेन यहाँ पर हमारा समझ लो ये हाथ है, ये हमारा प्लेन है, तो ये वाइब्रेशंस जो होंगे ये प्लेन होंगे। ऑब्वियसली ये भी हमारा क्या है, ये हमारा लीनियर पोलराइज्ड वेव है या लाइट है, जिसको हम वेव भी कहते हैं, लाइट एक ही बात है। और यहाँ पर जो बचेंगे वो बचेंगे डॉट डॉट डॉट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी जो मेरी एक अनपोलराइज्ड लाइट है, ठीक है, वो हमारी पोलराइज्ड हो रही है, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो इसको कर रहा है, ठीक है, तो ये भी हमारी पोलराइज्ड लाइट है, ठीक है। तो polarization ऑफ लाइट तब होता है जब इसका एंगल हम 90 डिग्री रखेंगे, तो हमें जो वाइब्रेशंस दिखेंगे पार्टिकल्स के वो कैसे दिखेंगे, वो दिखेंगे इनटू द प्लेन, यानी कि 90 डिग्री पर। अब आपको ये चीज समझनी है कि आपको ये जो सन है वो आपको कैसा दिखेगा, पोलराइज दिखेगा, यानी कि उसकी इंटेंसिटी आपको कम दिखेगी due to scattering of light. जो मेन पॉइंट यहाँ पर ये है, जैसे कि हमने अभी देखा था कि जो पोलराइड्स होते हैं वो क्या करते हैं, polarization का मेन मतलब क्या होता है, लाइट की इंटेंसिटी कम हो जाना। अब वो हाफ हो जाता है या नहीं होता है वो डिपेंड करता है एंगल टू एंगल, बट अगर हम यहाँ पर देखें तो उस ऑब्जर्वर को जो सन की इंटेंसिटी है वो कम दिखती है। तो होता क्या है कि जब डस्ट पार्टिकल हवा के अंदर आ जाते हैं या फिर वाटर पार्टिकल आ जाते हैं, कोई भी स्मॉल पार्टिकल्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें सन जो होता है थोड़ा सा लाइट दिखता है, डिम दिखता है। उसका रीजन ये होता है कि वो पार्टिकल्स जो होते हैं वो उस पोल-, अनपोलराइज लाइट को पोलराइज कर देते हैं, पोलराइज कर देते हैं, जिसकी वजह से हमें जो सनलाइट है वो उतनी हार्श दिखाई नहीं देती। तो हमें एक ही जो वाइब्रेशंस हैं वो सन के दिखते हैं, दूसरे वाइब्रेशंस हमें नहीं दिखते, बिकॉज वो जो वाइब्रेशंस है वो हमारे तक नहीं पहुंचते हैं। तो बेसिकली इस तरीके से एक अनपोलराइज लाइट पोलराइज बन जाती है with the help of scattering of light, ठीक है। अब देख लेते हैं एक बार थ्योरी में क्या दिया हुआ है, बहुत ही सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट है। थ्योरी में दिया हुआ है the light from a clear blue portion of the sky shows a rise and fall of intensity when viewed through a Polaroid which is rotated. अब होता है क्या, जब हम सन को देखते हैं और हमने समझ लो सन ग्लासेस पहने हुए हैं या पोलराइड हमारे हाथ में है, तो हम देखते हैं कि जब हम पोलराइड को थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं तो हम सन की इंटेंसिटी जो हमारी तरफ आ रही है उसको हम कम ज़्यादा करते हैं, जो हम ऑलरेडी देख चुके थे, ठीक है। अब ये कह रहा है this is nothing but a sunlight which has change its direction having been scattered and encountering the molecules of the earth atmosphere. तो ये क्या करता है कि ये जो सनलाइट होती है which has change its direction, जो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर लेती है हैविंग बीन स्कैटर्ड, स्कैटर्ड होने के बाद उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है on encountering the molecules of the earth atmosphere. तो जो अर्थ एटमॉस्फेयर में मॉलिक्यूल्स होते हैं उनसे स्कैटर करने के बाद अर्थ की, सॉरी सन की जो लाइट की डायरेक्शन होती है वो एक रैंडम हो जाती है या फिर हर डायरेक्शन में हो जाती है, ठीक है। As the figure shows the incident sunlight is unpolarised. तो ये डायग्राम आपको NCERT के अंदर भी दिखेगा, डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कुछ इस तरीके से। तो ये सन है, सन से जो लाइट आ रही है ये कैसी लाइट है, अनपोलराइज्ड लाइट है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं इसमें और क्या लिखा हुआ है। The dot stands for the polar polarization perpendicular in the plane of the figure. तो यहाँ डॉट का मतलब मैंने आपको समझाया था, ये तो polarisation सॉरी जो वेक्टर है ये वाइब्रेशन का ये पैरेलल है प्लेन के, और अगर इनसाइड द प्लेन कहेंगे तो उसको हम डॉट से यहाँ पर करेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। The double arrow shows the polarization in the plane of the figure, ठीक है। There is a no phase relation between these two in the unpolarised light. तो ये दोनों जो वाइब्रेशन है इनमें ऐसा कुछ फेज रिलेशन नहीं है, ये जस्ट हमारे वाइब्रेशन है जो अनपोलराइज्ड लाइट में होते हैं। Under the influence of the electric field of the incident wave the electrons in the molecules acquire the components of motion in both these direction. तो होता क्या है कि ये जो सनलाइट आती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड आपको पता है जो चार्ज को ऑसिलेट करवा सकता है। तो वो होता करता क्या है, तो बेसिकली जब ये सनलाइट पार्टिकल से टकराती है तो उस पार्टिकल के एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है वो एक्साइट स्टेट में आ जाता है due to the electric field, जिसकी वजह से वो इलेक्ट्रॉन वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देता है। और मैंने आपको ये बताया था जब चार्ज वाइब्रेट करता है, ऑसिलेट करता है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इमिट करता है, ठीक है। तो in the molecule acquire the components of motion in both this direction. तो जिस डायरेक्शन में हमारा वो अनपोलराइज्ड लाइट सन से आई थी, तो आफ्टर वाइब्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन वो दोनों को अलग अलग कर देती है, तो दोनों को अलग अलग डायरेक्शन में वो भेज देती है। We have drawn an observer. तो हमने यहाँ पर वो केस लिया जिसमें ऑब्जर्वर उसको देख रहा है 90 डिग्री पर। तो ये सन है, सन से जो लाइट आ रही है ऑब्जर्वर उसके 90 डिग्री पे, जो मैंने अभी आपको डायग्राम में भी बताया था। Clearly charges accelerating parallel to the double arrow do not radiate energy towards the observer since their acceleration is no transverse component. तो जो हमारे पैरेलल वाले जो जो वाइब्रेशंस थे वो ऑब्जर्वर तक नहीं पहुंचेंगे, सिर्फ जो डॉट डॉट वाले हमारे जो वाइब्रेशंस थे वही वहां तक पहुंचेंगे। The radiation scattered by the molecule is therefore represented by the dots. तो जो आप कह सकते हो रेडिएशन ऑब्जर्वर तक पहुंचेंगे वो सिर्फ डॉट डॉट वाले होंगे, यानी कि जिसमें वाइब्रेशन सिर्फ इनटू द प्लेन वाला होगा, जो पैरेलल वाला जो प्लेन होगा वो उसके ऑब्जर्वर तक नहीं आएगा। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी अनपोलराइज्ड लाइट थी जिसमें वाइब्रेशन दोनों डायरेक्शन में थे, इनटू द प्लेन और पैरेलल द प्लेन, अब हमें सिर्फ वो इनटू द प्लेन वाले ही दिख रहे हैं। This explanation this explains the polarization of scattered light from the sky. तो ये हमें समझाता है कि जो स्कैटर्ड लाइट्स जो होती है उसका polarisation कैसे होता है।
ओके, तो ये इसका डायग्राम है जो आपको NCERT में दिख जाएगा, जो मैंने समझा भी दिया है। The scattering of light by molecules was intensively investigated by C V Raman and this collaborators in the Kolkata in the 1920. Raman was awarded the Nobel Prize for the Physics in 1930 for this work. तो कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि बेसिकली आपको पहले तो ये समझना है कि जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट है ऑब्वियसली वो सीवी रमन के ना, सीवी रमन के नाम से ही अटैच्ड है। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट जो है या scattering of light by molecules was intensively investigated by CV Raman, ठीक है, and his collaborators in Kolkata in 1920 की बात है, बट 1930 के अंदर उनको इस चीज के लिए नोबेल प्राइज भी मिला हुआ है, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई कि polarization due to scattering of light क्या होता है। अब इसमें जो नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक आता है polarisation के अंदर वो ये आता है how we can polarize, how can how we can do polarize with the help of reflection of light. तो पहले इसको मैं आपको एक बार समझा देता हूँ, फिर हम इसकी थ्योरी भी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है। तो सबसे पहले आपको इसमें एक ट्रांसपेरेंट मीडियम लेना होता है। मान लेते हैं हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट मीडियम है, तो जब इस पे एक अनपोलराइज लाइट आती है, अभी हमने जो यहाँ लाइट ली है वो कैसी है, अनपोलराइज लाइट है। तो अनपोलराइज लाइट को मैं कैसे बना रहा हूँ, डॉट डॉट और एरो से, तो जिसका मतलब यहाँ पर वाइब्रेशन दोनों डायरेक्शन के अंदर होगी। अब जैसे ही ये इस ट्रांसपेरेंट मीडियम पर लाइट आती है यानी कि इंसिडेंट करती है, तो ये लाइट का कुछ हिस्सा तो इसके अंदर रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ हिस्सा यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाता है। ये हमने उस समय भी पढ़ा था कि जब लाइट किसी मीडियम पर इंसिडेंट करती है तो उसका कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हो जाता है और कुछ हिस्सा रिफ्लेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ कुछ आपको ध्यान देना है। तो ये जो रिफ्लेक्ट हुआ है हमारे पास, ये बेसिकली अनपोलराइज्ड ही रहता है, बिकॉज यहाँ पर मीडियम चेंज हुआ है, यहाँ पर आप किस तरीके से उसको सॉर्ट आउट नहीं कर रहे हैं। बट जो ये रिफ्लेक्टेड लाइट है, देखो ये हमारे पास कौन सी लाइट है, इसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड लाइट, और ये हमारी है रिफ्रैक्टेड लाइट, रिफ्रैक्टेड लाइट। तो ऑब्वियसली बात है, अभी हम बात कर रहे हैं polarisation बाय रिफ्लेक्शन, तो हम रिफ्लेक्टेड लाइट की ही बात कर रहे हैं, और ये हमारी है अनपोलराइज्ड लाइट, ठीक है। तो ये है हमारी अनपोलराइज्ड लाइट। तो ये अनपोलराइज्ड लाइट जो है इसके वाइब्रेशंस हर डायरेक्शन में है, तो इसका कुछ हिस्सा जो होता है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है, कुछ हिस्सा इसका रिफ्रैक्ट हो जाता है। बट जो रिफ्लेक्टेड लाइट होती है, है ना, वो होती है कुछ पार्शियल, जिसको हम बोलते हैं पोलराइज। इसका मतलब पार्शियल का मतलब क्या है, कुछ वाइब्रेशंस जो हैं, है ना, उसके अंदर आप देख सकते हैं कि आपके कुछ एरोस कम हो गए हैं, बट वो डॉट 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 हमारे रह गए हैं। तो ऑब्वियसली बात है ये हमारी कंप्लीटली अनपोलराइज लाइट है, बट ये जो हमें लाइट मिली है ये हमारी कैसी है, पार्शियल। तो पार्शियल पोलराइज लाइट का मतलब होता है कि अब हमने कुछ वाइब्रेशंस को यहाँ पर स्ट्रीमलाइन कर दिया है, एक लाइन में कर दिया है, बट अभी भी यहाँ कंप्लीट polarisation नहीं हुआ है। अब होता क्या है कि हम यहाँ पर धीरे धीरे इस, इस जो हमारी अनपोलराइज लाइट है इसका एक एंगल होता है इंसिडेंट, जिसको हम बोलते हैं आई।
तो हमने यहाँ पर क्या ऑब्जर्व किया कि जैसे जैसे हम एंगल आई को चेंज करते हैं वैसे वैसे हम ये पार्शियल पोलराइज लाइट को पोलराइज की तरफ लेके चलते हैं, यानी कि धीरे धीरे ये सारे डॉट डॉट में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो हमने जैसे जैसे आई को चेंज किया वैसे वैसे ये लाइट हमारी पोलराइज हो गई। तो हमने यहाँ पर एक चीज नोट करी कि हम एक ऐसी कंडीशन पर आ गए जहां पर हमारी रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल था 90 डिग्री। उस समय उस समय हमारे सारे वाइब्रेशंस कैसे बन गए, डॉट डॉट डॉट, यानी कि ये अनपोलराइज, सॉरी जिसको हम पार्शियल पोलराइज कहते थे, अब वो कंप्लीटली पोलराइज्ड हो गई है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं at a some value of incidence, जिसको हम बोलते हैं आईपी। आईपी का मतलब होता है कि इंसिडेंस एंगल की वो वैल्यू जब हमारी रिफ्लेक्टेड रे पोलराइज्ड हो चुकी है, उस समय हमारी रिफ्लेक्टेड रे, तो रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे, इन दोनों के बीच में एंगल कितना हो जाता है, 90 डिग्री। ये कंडीशन इंपॉर्टेंट है, यानी कि जिस समय हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस को इस तरीके से एडजस्ट कर दिया कि जो हमारी रिफ्लेक्टेड लाइट है वो एकदम पोलराइज हो जाती है, उस समय रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल कितना हो जाता है, 90 डिग्री। अब ये जो इंसिडेंस एंगल है जिस पे ये सारी चीजें हो रही हैं, इसको हम आईपी बोलते हैं और इसको ब्रूस्टर एंगल भी बोलते हैं, जो मैं भी आपको आगे जाके थ्योरी में भी बताऊंगा। तो कुल मिला के हमें इसका एक फॉर्मूला निकालना होता है आईपी का। तो पहले मैं आपको खुद से करके एक बार बता देता हूं, फिर हम NCERT में भी देख लेंगे कैसे इसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो अभी हम वो वाली कंडीशन ले रहे हैं जब ये लाइट पोलराइज हो रही है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये हमारी इंसिडेंट लाइट है और ये हमारी रिफ्लेक्टेड लाइट है और ये हमारा नॉर्मल है और ये हमारा रिफ्रैक्टेड लाइट है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इस समय लाइट हमारी पोलराइज हो रही है तो ये एंगल हमारा आईपी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हमें पता है कि ये एंगल हमारा 90 डिग्री हो जाता है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, स्नेल्स लॉ लगाते हैं। मान लेते हैं कि ये मीडियम हमारा एयर है और ये कोई मीडियम है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है या फिर एन है। कई बुक्स में एन लेते हैं, कहीं पर म्यू लेते हैं, डजेंट मैटर। अब हम इसमें स्नेल्स लॉ कैसे लगाएंगे? स्नेल्स लॉ कहता है sine I upon sine R. अच्छा, अभी हम आर यहाँ किसको ले रहे हैं, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन को। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हमारा आर है, is equals to mu two by mu one, जिसको हम N two by N one भी करते हैं, तो ये हो जाएगा हमारे म्यू के बराबर, क्योंकि ये तो वन हो जाएगा, है ना। तो हमारा फॉर्मूला क्या आ गया, साइन आई। यहाँ पर हम कौन सा ले रहे हैं, ब्रूस्टर एंगल आईपी, तो आईपी और ये हो जाएगा sine R is equals to mu. तो ये इक्वेशन आ गई आपके सामने। अब थोड़ा सा यहाँ पर हम ज्योमेट्री लगाते हैं ताकि हम इसको और सॉल्व कर सके। अब देखिए, अब थोड़ा एंगल्स को समझते हैं यहाँ पर। As per the law of reflection, अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस आईपी है तो ये वाला एंगल भी आईपी होगा, यस और नो। हम जानते हैं ना angle of reflection, angle of reflection क्या बोलता है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हमेशा बराबर होते हैं। अच्छा, अब सुनना मेरी बात, अगर ये एंगल हमारा आईपी है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, तो ये एंगल हो जाएगा 90 माइनस आईपी, यस और नो। कैसे? क्योंकि ये नॉर्मल है, ये एंगल 90 है तो ये आईपी है तो ये 90 माइनस आईपी हो गया, ठीक है। अब देखो ये 90 माइनस आई आईपी और ये 90 है तो ये एंगल कितना होगा, तो ये एंगल हमारा क्या होगा, ऑब्वियसली बात है अगर आप एक चीज़ यहाँ पर नोट करेंगे तो ये 90 माइनस आईपी और ये 90, तो समझ लो ये वाला एंगल जो हमारा एक्स है, तो हम यहाँ पर एक्स कैसे निकालेंगे, एक्स जो होगा वो होगा हमारा 90 माइनस 90 माइनस आईपी, यस और नो। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो यही तो आएगा 90 माइनस 90 प्लस आईपी, तो हमारा जो x आएगा वो कितना आएगा, वो हमारा आएगा आईपी। बात समझ में आ गई। तो ये एंगल हमारा आईपी हो गया, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, तो ये वाला एंगल हो जाएगा 90 माइनस आईपी। समझ में आया सभी को? तो यहाँ पर ये समझना है कि ये एंगल आईपी है तो ये एंगल आईपी होगा, और अगर ये एंगल आईपी है तो ये 90 माइनस आईपी, तो ये वाला एंगल जो है ये एक्स हमारा आईपी के बराबर हो गया, ये मैंने आपको बता दिया। और अगर ये आईपी हो गया तो ये आर कितना हो गया, 90 माइनस आईपी। तो हम यहाँ से ये समझ गए कि साइन आईपी तो ऐसा कैसे रहने देते हैं, बट ये हमारा क्या हो जाएगा, साइन 90 माइनस आईपी, ठीक है। अब ये किसके इक्वल हो जाएगा, म्यू के। म्यू यहाँ पर क्या है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। अच्छा, इसको सॉल्व कर लेते हैं। हमें पता है साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो ये बन जाएगा sine IP upon cos IP, this is equals to mu. और जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमें मिलता है tan IP. So tan IP is equals to mu. This is known as the law of reflection, sorry this is basically the relation between refractive index and Brewster angle. तो यहाँ से हम ब्रूस्टर एंगल की वैल्यू निकाल भी सकते हैं। तो आईपी कितना हो जाएगा, आईपी हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ म्यू। तो आप जो भी मीडियम ले रहे हैं अगर आपको उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पता है तो आप वो ब्रूस्टर एंगल निकाल सकते हैं, यानी कि वो एंगल जब आपकी रिफ्लेक्टेड लाइट पूरी की पूरी पोलराइज्ड हो जाएगी। तो ये सारा मेन कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको यहाँ समझा दिया है। अब चलिए फटाफट हम एक बार देख लेते हैं एनसीईआरटी में हमें ये कैसे समझा रहे हैं, ठीक है। Figure shows that light reflected from a transparent medium, ठीक है, से वाटर, लेट से वाटर लेते हैं transparent medium. As before the dots and arrows indicate the both polarizations are present in the incident and the refracted waves. तो जैसा कि आपने ये डायग्राम देखा होगा एनसीईआरटी के अंदर भी आपको मिल जाएगा। तो ये हमारा इंसिडेंट रे है, तो ये अनपोलराइज्ड लाइट है। तो अनपोलराइज्ड लाइट जो है वो अनपोलराइज्ड रहेगी जब वो रिफ्रैक्ट करती है, बट जब वो रिफ्लेक्ट करती है तब उसमें वो polarisation होना स्टार्ट होता है। तो यही चीज यहाँ पर हमें बता रहा है। We have drawn a situation in which the reflected wave travels at a right angles to the refracted wave. The oscillating electrons in the water produce the reflected wave. तो ये जो रिफ्लेक्टेड वेव है ये वाटर बनाएगा यहाँ पर। तो बेसिकली ये कह रहा है कि when we draw situation in which reflected wave travel at right angles to the refracted wave, तो ये जो रिफ्लेक्टेड वेव है और ये जो रिफ्रैक्टेड वेव है इनके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री। उस समय हमारी जो रिफ्लेक्टेड वेव है उसमें वाइब्रेशंस हमारे पोलराइज्ड हो जाएंगे।
ठीक है, जो मैंने अभी आपको यहाँ पर समझाया भी था। These, uh, these move in the two direction transfers to the radiation from wave in the medium, that is the refracted wave. The arrows are parallel to the direction of the reflected wave. तो ये जो एरोस होंगे वो बेसिकली देखो आपने क्या देखा कि यहाँ पर जब एरो आए थे इसमें एरो भी थे और डॉट भी थे, एरो भी थे डॉट भी थे, एरो भी थे डॉट भी थे, पर जब हम रिफ्लेक्टेड की बात करते हैं तो यहाँ सिर्फ डॉट आते हैं। तो एरोज जो थे वो बेसिकली इसके पैरेलल हो गए, जिसकी वजह से इसमें एरोज आपको नहीं आएंगे, ठीक है। The motion in this direction does not contribute to the reflected wave. तो इस मोशन की वजह से ये जो एरोज होंगे ये रिफ्लेक्टेड रे में कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे। As the figure shows the reflected light is therefore linearly polarized perpendicular to the plane of the figure represented by dots. तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ये वाले जो वेक्टर्स हैं जो कि इनसाइड द प्लेन है, जिसको हम डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, यही आपको शो करेंगे रिफ्लेक्टेड लाइट में। और जैसे ही आप ये डॉट शो कर दोगे तो इसका मतलब ये है कि ये हमारी लीनियर पोलराइज्ड लाइट बन चुकी है। तो बेसिकली हमें ये पता चल गया कि रिफ्लेक्शन के अंदर हम लाइट को पोलराइज कर सकते हैं, और वो तभी होगा जब हमारा ये दोनों एंगल कितने होंगे, 90 डिग्री, ठीक है। This can be checked by looking at the reflected light through an analyzer. फिर हम इस रिफ्लेक्टेड लाइट को एनालाइजर या फिर आईज के थ्रू देखेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि ये पोलराइज लाइट है। The transmitted intensity will be zero when the axis of the analyzer is in the plane of the figure. अब मान लो ये रिफ्लेक्टेड रे है और ये डॉट्स है, और अगर आपने एनालाइजर को भी ऐसे रखा हुआ है जो कि इस पर्टिकुलर प्लेन के क्या है, बेसिकली उसी की एक्सिस में है, तो ऑब्वियसली बात है इसमें से कुछ जाएगा नहीं, तो हमारी इंटेंसिटी जीरो हो जाएगी। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपने एनालाइजर किस वे में रखा है, तो उस हिसाब से आपके इंटेंसिटी समझ में आएगी। When unpolarized light is incident on a boundary between the two transparent media, the reflected light is polarized with its electric vector perpendicular to the plane of incident when the refracted and reflected planes make a right angle with the each other. वही चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ कि जब एक अनपोलराइज्ड लाइट किसी मीडियम पे पड़ती है तो जब रिफ्लेक्टेड रे और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल 90 डिग्री बनता है तो हमारी जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो हमारी पोलराइज बन जाती है। Thus we have seen that when reflected, uh, wave is perpendicular to the refracted wave, the reflected wave is totally polarized. ठीक है, वही चीज वापस रिपीट हो रही है। आगे चलते हैं। द एंगल ऑफ इंसिडेंस, अब यहां से समझना, the angle of incidence in this case is known as Brewster angle. मैं अभी आपको कह रहा था ना कि एक एंगल होता है जिसको हम कहते हैं ब्रूस्टर एंगल। तो ब्रूस्टर एंगल असल में कोई नया एंगल नहीं है, Brewster angle is basically angle of incidence ही है। जिस समय ये कंडीशन होती है जब हमारा एंगल जो होता है रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड और रिफ्रैक्शन का 90 डिग्री, इस समय जो हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है, है ना, ये होता है हमारा ब्रूस्टर एंगल। ठीक है, जब हमारा एकदम हमें लीनियर पोलराइज लाइट मिल जाती है। अब यहीं पर इसको सॉल्व किया है इन्होंने, ठीक है, it is demonstrate by I B. यहाँ पर आई बी लिख रहे हैं हम, I P लिख रहे हैं, कोई बात नहीं, आप चाहो तो आई बी कर देना, कोई दिक्कत नहीं है।
We can uh, see that IB is related to the refractive index of the denser medium since we have this and this. तो यहाँ पर बेसिकली उन्होंने सॉल्व किया जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है म्यू जो होता है वो किसके बराबर आएगा, टेन आई पी। यहाँ पर बी लिख रहा है तो बी लिख देते हैं, तो ये हमारा फाइनल आना चाहिए। तो वही चीज़ आप करेंगे सॉल्व तो आपको टेन आई बी ही मिलेगा। This is known as Brewster law, तो इसी को ब्रूस्टर लॉ भी कहते हैं। समझ में आया? तो जो चीज़ मैंने आपको समझाई है वहाँ शॉर्ट में आपको एनसीईआरटी बता रहा है, तो आपको थोड़ा एंगल समझने पड़ेंगे कि किस समय ये होता है। जब हमारा पोलराइज लाइट के अंदर जब दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री हो जाता है रिफ्लेक्टेड और रिफ्रैक्टेड के बीच में, उस समय हमारा ये ब्रूस्टर एंगल आईबी होता है। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालनी है, एंगल कैसे निकालना है, वो मैंने अभी आपको ऑलरेडी समझा दिया है, तो आप उसको अच्छे से वहां पर समझ लेना, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमें यहाँ पर समझनी है। ओके, अब चलिए एक एग्जाम्पल है जो हमें यहाँ पर दिया गया है इसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट पे। एग्जाम्पल नंबर 10.9 ये कह रहे हैं कि एक unpolarised light is incident on a plane glass surface. What should be the angle of incidence so that the reflected and the refracted ray are perpendicular to each other. अब आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये कह रहा है कि वो सिचुएशन में एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होगा जब आपका रिफ्लेक्टेड रे और आपका रिफ्रैक्टेड रे का बीच का एंगल 90 डिग्री होगा। तो ये उसी एंगल की बात कर रहा है ना, ये हमारे बेसिकली ब्रूस्टर एंगल की बात कर रहा है, आईबी की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है ये उसी की बात कर रहा है। अभी मैंने आपको रिलेशन क्या बताया था, tan I B is equals to mu. Mu किसका होता है, जिस पर्टिकुलर जो मीडियम में जो है वो लाइट हमारी रिफ्रैक्ट हो रही है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर हम प्लेन ग्लास यूज कर रहे हैं, तो ग्लास का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप जानते होंगे वो क्या होता है, 1.5, जिसको हम थ्री बाई टू भी कहते हैं। तो बस हमें यहाँ पर निकालना है tan inverse of three by two to find this angle, जो कि क्या है हमारा आई बी, जिसको हम एंगल ऑफ इंसिडेंस कहेंगे। अब इसको आप सॉल्व कर लेंगे, तो अब tan inverse three by two को सॉल्व करेंगे तो आपका जो एंगल यहाँ पर आपको मिलेगा that will be somewhere around 57 degree. तो आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना होगा, 57 डिग्री। उस समय आपकी जो रिफ्लेक्टेड रे है और जो आपकी रिफ्रैक्टेड रे है उनके बीच का आप कह सकते हो एंगल होगा 90 डिग्री, और जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो हमारी पोलराइज लाइट होगी। अब यहाँ तक तो हमें समझ में आ गया कि क्या है हमारा polarization due to scattering and polarization due to reflection. अब यहाँ पर कुछ कंसर्न्स हैं जो हमें एनसीईआरटी बता रहा है, तो उसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। अभी आपने देखा होगा कि हमने स्कैटरिंग ऑफ लाइट के अंदर और हमने रिफ्लेक्शन के अंदर कुछ स्पेशल केसेस लिए। आप बोलेंगे सर वो कैसे? याद करिए स्कैटरिंग के अंदर हमने बोला कि सन से जो लाइट आ रही है हम 90 डिग्री पर ऑब्जर्वर को रख रहे थे, तो यहाँ पर हमने फिक्स कर दिया। जब हमने रिफ्लेक्शन की बात करी तो हमने ये तब बात करी जब दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री है, है ना, उस समय हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस जो उसको हम ब्रूस्टर एंगल कहते हैं, उसी केस पर्टिकुलर केस पे हमने वो पॉइंट देखा। अगर इसके अलावा कोई केस होगा तो क्या होगा, है ना। तो बेसिकली ये दो कंसर्न में हमने चीज़ों को थोड़ा सा कंसाइज रखा, हमने बस एक पर्टिकुलर केस बताया 90 डिग्री वाला और हमारा ब्रूस्टर एंगल वाला, बट अगर इसके अलावा अगर कोई चीजें एंगल्स होंगी तो क्या हमारा polarization नहीं होगा? polarization होगा, but that will be not a complete polarization, तो उसको हम पार्शियल polarization कहते हैं। तो जैसे कि आपने देखा था कि जब हमने ब्रूस्टर एंगल जब हमने आ, समझा था तो मैंने आपको बताया था हम एंगल आई की वैल्यू को चेंज करते जाएंगे, तो हमने देखा था कि जो एरोस थे वो एरोस कम हो रहे थे, डॉट ज़्यादा बढ़ रहे थे। फिर हमने एक एंगल पे पहुंच गए जहाँ सारे डॉटेड डॉटेड हो गए, तो उसको कहते हैं फुली पोलराइज्ड। वहां पर वो एकदम कंप्लीटली पोलराइज हो चुका था। बट अगर हम किसी और एंगल पर देखते तो भी रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन होता, बट वहां पर हमें इंटेंसिटी जो है वो उतनी नहीं मिलती जो हमें वहां पर मिल रही थी, मैक्सिमम मिल रही थी। बट ये तो है कि polarization हो रहा है, बट उसको हम पार्शियल polarization कहते हैं। Same with the scattering also. अभी आपने 90 डिग्री पर देखा था तो आपको वो प्योर पोलराइज लाइट दिख रही थी, बट अगर वो 90 डिग्री पे ना देखे 60 डिग्री पर देखें तो क्या होता? अगर हम एनालाइजर या फिर ऑब्जर्वर को रोटेट कर देते तो क्या होता? तो क्या polarization नहीं होता? होता, बट वो पार्शियल होता, कंप्लीट पोलराइज नहीं होता। तो वही चीज हमें यहाँ पर समझा रहे हैं फॉर सिंप्लिसिटी। तो सिंप्लिसिटी के लिए हमने discuss scattering of light by 90 degree and reflection of the by Brewster angle. In this special situation one of the two perpendicular components of the electric field is zero. तो इसके अंदर इन दोनों कंडीशन के अंदर हम इलेक्ट्रिक फील्ड के एक कंपोनेंट को कंप्लीटली जीरो कर रहे थे। आपने देखा होगा कि एरोज भी थे और डॉट भी थे, तो हम यहाँ से एरोज को कंप्लीटली हटा रहे थे, सिर्फ डॉट डॉट पे बात कर रहे थे। तो एक वेक्टर, इलेक्ट्रिक फील्ड के वेक्टर को एक डायरेक्शन में हम कंप्लीटली जीरो कर रहे थे। एट अदर एंगल्स, अब ये कह रहा है अदर एंगल्स पे क्या होगा, both the components are present. तो अदर अदर अगर आप कोई एंगल लेते हो तो उस पर ये दोनों कंपोनेंट होंगे, ये वाला भी होगा और डॉट वाला भी होगा। तो इनका फिर हम क्या ले लेते हैं, कंपोनेंट दोनों का लेके चलते हैं। तो they have both the component, but जिसका स्ट्रॉन्गर होगा वही उसको डोमिनेट करेगा। तो अगर मैं आपको बोलता हूँ एक तो ये वाला एरो है, एक अंदर वाला एरो है, दोनों में से जिसका कंपोनेंट ज्यादा स्ट्रांग होगा वही उसको डोमिनेट करेगा। तो वही चीज यहाँ पर कह रहा है, both components are present but one is stronger than the other. There is a no stable phase relationship between the two perpendicular component since these are the derived from the two perpendicular components of an unpolarized beam. ऐसा इनके बीच में कोई भी स्टेबल फेज फेज का कहते हैं ना रिलेशन नहीं होगा, because ये एक ही अनपोलराइज्ड लाइट से बने हुए हैं। ठीक है, तो ये कुछ कंसर्न्स हैं NCERTs के और कुछ चीजें जो आपको बता रहा है जो हम ऑलरेडी वहां पर सिंप्लिसिटी के लिए कर रहे थे। ठीक है, When such light is viewed through a rotating analyzer, one sees a maximum and minimum of intensity but not complete darkness. ये इंपॉर्टेंट है। अगर आप एंगल uh, ऑफ जो हमने अभी स्कैटरिंग uh, वाले में 90 डिग्री लिया और ब्रूस्टर एंगल हमने देखा, उन दोनों केसेस में अगर हम कोई और एंगल लेते हैं तो उस केस में हमें ऐसा नहीं है कि जीरो इंटेंसिटी मिलेगी, हमें इंटेंसिटी मिनिमम मिलेगी और मैक्सिमम मिलेगी, बट जीरो नहीं मिलेगी, यानी कि डार्कनेस हमें कभी भी देखने को नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आप बोलेंगे इंटेंसिटी जीरो हो गई। तो इस समय जो हम उसको बोलते हैं पार्शियली पोलराइज्ड। देखो पार्शियली पोलराइज का मतलब होता है कि इसकी इंटेंसिटी मैक्सिमम और मिनिमम मतलब जीरो से कम नहीं है, मतलब जीरो से ज्यादा है, जीरो से कम मतलब जीरो नहीं है, बस ये ध्यान रखना। पार्शियल पोलराइज लाइट का मतलब होता है जिसकी इंटेंसिटी जीरो कभी नहीं हो सकती, बट जीरो के आसपास या थोड़ी सी उससे ज्यादा हो सकती है, बट जीरो नहीं होती। Let us try to understand the situation when an unpolarized beam of light is incident at a Brewster angle at interference of two media. Only part of light with the electric field vector perpendicular to the plane of incidence will be reflected. तो हमने देख लिया था कि जब हमारी जब लाइट आई थी अनपोलराइज लाइट, इसमें एरो भी थे, इसमें डॉट भी थे, तो सिर्फ डॉट डॉट वाले जो थे वही रिफ्लेक्ट हुए हैं, तो वही हमारे यहाँ पर पोलराइज हुए। Now by using a good polarizer, अब वो कह रहा है कि मान लो अगर इस इंटरफेस पे जहां पर ये लाइट रिफ्लेक्ट हुई है, यहाँ पर मैं एक ऐसा पोलराइजर रख दूं जो इस डॉट डॉट वाले को भी क्या कर दे, पास कर दे, तो इस केस में हमें यहाँ पर कोई रिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिलेगा, फिर ये लाइट कंप्लीटली अनपोलराइज्ड ही रहेगी और ये सब की सब रिफ्रैक्ट हो जाएगी। कहने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पर इंटरफेस पे कोई ऐसा पोलराइजर रख देते हैं किसी एक एंगल पे जो कि इस डॉट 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 को भी क्या कर देगा, पास कर देगा, तो ये लाइट हमारी यहाँ पर रिफ्लेक्ट नहीं होगी, तो हमारी, हमें रिफ्लेक्टेड polarization देखने को नहीं मिलेगा। Now by using a good polarizer, if we completely remove all the light with this its electric vector perpendicular to the plane of incidence and let this light be incident on the surface of the prism, the Brewster angle, भले आप Brewster angle पे भी इसको इंसिडेंट करा लो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। You will then observe no reflection and there will be a total transmission of light, यानी कि लाइट जो है वो कंप्लीटली ट्रांसमिट यहाँ से हो जाएगी। तो इसी लाइन के साथ हमने हमारा, अ, polarization वाला जो सेक्शन है वो ख़त्म कर लिया है। बट इसके साथ एक और अच्छी चीज़ है, हमने Wave Optics वाला चैप्टर जो है वो भी जो हमारा चैप्टर 10 है कंप्लीट कर लिया है। इससे पहले हमने रे ऑप्टिक्स के अंदर पढ़ा था लाइट जो थी एज अ रे, फिर हमने reflection, refraction, total internal reflection, optical instrument, human eye, ये बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी। फिर इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर, यूनिट के अंदर हमने देखा लाइट को एज अ वेव, वेव क्या होती है, उसमें हमने इंटरफेरेंस ऑफ लाइट देखा, डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट देखा, है ना, हमने resolving power of optical instrument देखे, हमने polarization देखा। तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर के अंदर भी पढ़ ली है। तो कुल मिला के लाइट से रिलेटेड ये हमारे दो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। अब आने वाले जो चैप्टर्स होंगे उसके अंदर हम अलग मॉडर्न थ्योरीज पढ़ेंगे जो Physics से रिलेटेड है, तो आप उस वो वाली वीडियोस को भी जरूर देखना। बट ये वाली सीरीज आप कंप्लीट देख लेंगे तो आपको NCERT में जो Wave Optics का पूरा ये जो यूनिट है वो आप अच्छे से इसको समझ लेंगे और कर लेंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, एफर्ट्स को अगर आपको लग रहा है कि एफर्ट्स जो हैं ये जस्टिफाई कर रहे हैं तो आप प्लीज़ लाइक कर दें, Share कर दें और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ इसके बारे में बात करें, Share करें, ताकि हमें मोटिवेशन मिलती रहे। और अपना सभी ख्याल रखना। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक सभी को मेरी तरफ से थैंक यू सो मच।